हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। सो आज हम करेंगे fourteen lecture of the economics, ठीक है। तो पिछली बार हमने डिस्कस किया था जीडीपी, जीएनपी, कुछ बेसिक टर्म्स जो हमें ज़रूरत पड़ेंगी National Income में, National Income को एस्टिमेट करने में, ठीक है। तो आज कुछ स्टार्ट करने से पहले और कुछ बेसिक टर्म्स हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। जैसे देखिए यहाँ पे क्या है, सबसे पहला जो है इनकम। इनकम हम किसको कहते हैं, किस चीज़ का नाम इनकम होता है, ओके। देखिए यहाँ पे आप याद रखिएगा, जो Economics में इनकम का मतलब होता है, इनकम का मतलब Economics में होता है contribution to the value addition, ठीक है। देखिए अब National Income एस्टिमेट करनी होती है। National Income अगर आप देखोगे, National Income जो होती है, हम देखते हैं कि मतलब टोटल जो, जो भी मतलब रेसिडेंट्स है, जो भी नॉर्मल रेसिडेंट्स है किसी भी कंट्री में, वो क्या कमा रहे हैं साल में। अब यहाँ पे वर्ड आता है कमाना, ठीक है, वर्ड आता है कमाना, ठीक है, उर्दू में मैं लिखता हूँ थोड़ा, कमाना, ओके। तो कमाना, कमाना मतलब जो कुछ कमाया जाए। तो यहाँ पे एक चीज़ आपको पहले याद रखनी है, it is contribution to the value addition. मतलब National Income में खाली क्या जो एस्टिमेट होगा वो खाली वैल्यू एडिशन होगा। वैल्यू एडिशन के बगैर आप मान लीजिए अगर मैं National Income में क्या आता है, जो भी इंसान, जो भी नॉर्मल रेजिडेंट एक साल में, एक फाइनेंशियल ईयर या फिजिकल ईयर में पूरी पॉपुलेशन जो है किसी भी कंट्री की वो कितना कमा रही है, तो उसको हम इनकम कहते हैं। इनकम पहले होता है वैल्यू एडिशन, तो National Income जो सबकी है, तो यहाँ पे पहला जो वर्ड आता है हमारा इनकम आता है। तो इनकम का मतलब है वैल्यू एडिशन। तो वैल्यू एडिशन का मतलब क्या है, देखिए यहाँ पे मान लीजिए कोई इंसान है, ठीक है, इसके पास मान लीजिए बहुत सारी वेल्थ है, इसके पास बहुत सारी वेल्थ है, इसके पास लैंड है, गाड़ी है, सब कुछ है, मगर ये इंसान क्या है, ये कोई काम नहीं कर रहा है, ये कोई काम नहीं कर रहा है। इसके पास वेल्थ पड़ी है, मान लीजिए कोई ज़मीन बहुत है, बाकी है, कुछ है, मगर ये कोई काम नहीं कर रहा है, मतलब ये कुछ कमा नहीं रहा है। तो इनकम का मतलब है कमाना। तो इसका जो ये लैंड है, वेल्थ है, बाकी है, ये हम इनकम नहीं मानेंगे, ठीक है। तो इनकम में क्या आता है, वैल्यू एडिशन। अगर आप कोई काम करते हो, उस काम से जो आप कमाते हो, that is called the income, ठीक है। तो उसका मतलब है income. Then second thing is the money. Now money का मतलब क्या है, देखिए मनी का मतलब क्या है। मनी जो होता है ये होता है, देखिए इनकम और मनी में इनमें थोड़ा सा डिफरेंस रहता है। तो ये टर्म्स हमें लगती है कि सेम है, लेकिन इनमें डिफरेंट डिफरेंस होता है, ठीक है। तो यहाँ पे करेंसी या bank deposit, that is hundred percent liquidity, ठीक है। तो लिक्विडिटी का मतलब है कौन सा चीज़ कितना जल्दी मतलब उसको एक्सचेंज किया जा सकता है। आपको पता है, देखिए आप मनी जाके किसी भी दुकानदार के पास जाइए तो आप कुछ भी ला सकते हो, ठीक है। सो मनी की मतलब लिक्विडिटी बहुत ज़्यादा है। लिक्विडिटी मतलब है उसको हम कितनी देर में एक्सचेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके बाद आता है assets. Asset is anything जिसका कोई वैल्यू हो, जैसे गोल्ड, मनी, तो ये सब एसेट्स आता है जिनका वैल्यू हो, ठीक है। तो वेल्थ क्या होता है अब? सम टोटल ऑफ एसेट्स। तो जितने भी किसी भी इंसान के पास कितने भी एसेट्स है वो होता है वेल्थ। तो जो National Income में काउंट होगा वो खाली इनकम होगा, ठीक है। Income contribution to the value addition. Value addition में क्या इंसान कुछ वैल्यू ऐड कर रहा है, तो वैल्यू ऐड इंसान तभी करेगा जब वो काम करेगा, ठीक है। अगर कोई भी इंसान काम कर रहा है तो वो कमा रहा है, तो जो भी वो कमा रहा है that is his income. तो ये कुछ बेसिक टर्म्स थी, income, money, assets and wealth, ठीक है। तो वेल्थ को हम एज सच National Income में काउंट नहीं करेंगे, क्योंकि देखिए वेल्थ जो है ये मतलब ये इनकम नहीं है, ये कमाई नहीं जाती, ठीक है। तो एनीथिंग लैंड कुछ भी हो वो हम इनकम में नहीं लेंगे, ठीक है। नाउ यहाँ पे आता है कंसेप्ट ऑफ National Income और कुछ रिलेटेड एग्रीगेट्स। पर डिटेल में जाने से पहले, आपको अच्छे से सारे मेथड्स समझाने से पहले यहाँ पे मैं जाना चाहूँगा कंसेप्ट्स ऑफ National Income क्या क्या है। पहले देखिए, पहला आता है ग्रॉस वर्सेस नेट, ठीक है, ग्रॉस वर्सेस नेट। तो इसमें जो डिफरेंस होता है वो डेप्रिसिएशन का होता है, वो मैंने आपको बोला था। देखिए मतलब पिछली बार हमने पढ़ा था, एक तो पढ़ा था जीडीपी और पढ़ा था हमने जीएनपी, ठीक है, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट और ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। तो डिफरेंस इनमें किसका था, ग्रॉस डोमेस्टिक और ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट में डिफरेंस ये था, ये नॉर्मल रेजिडेंट से और ये जो है जो एक डोमेस्टिक टेरिटरी में प्रोड्यूस होता है, वो मैंने पिछले लेक्चर में अच्छे से समझाया है। तो ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट में अगर हम फिर net factor income abroad GDP को ऐड करते हैं तो वो जीएनपी बन जाता है, ठीक है। तो ये मैंने अच्छे से समझाया है वहाँ पे, ओके। <coughs> नाउ यहाँ पे क्या आता है, तो अब ग्रॉस और नेट, अब हमने देखिए यहाँ पे आप थोड़ा सा ध्यान रख लीजिए, अगर ये है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट और ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट को हमें, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट हमें क्या दिखाता है, अगर ये कोई पॉलिटिकल बाउंड्री है, अगर ये इंडिया है, इंडिया में एक साल में कितना प्रोड्यूस हो रहा है, क्या क्या गुड्स और सर्विसेज एक साल में प्रोड्यूस हो रही है, एक फिनेंशियल ईयर में प्रोड्यूस हो रही है, वो होता है जीडीपी। तो उसके बाद अगर हमें ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट से अब अगर हम और एक्यूरेसी चाहते हैं, मतलब ज़्यादा एक्यूरेटली हम जो गुड्स और सर्विसेज है उनको देखना चाहते हैं कि किस तरह वो कितना है वैल्यू उनका, उनका वैल्यू कितना है कंट्री में, तो हम ग्रॉस से जाएंगे नेट की तरफ, नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ठीक है, नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। अब ये ग्रॉस नेट कैसे बनेगा, जब हम माइनस करेंगे डेप्रिसिएशन, ठीक है, डेप्रिसिएशन ग्रॉस में से डेप्रिसिएशन आप जब निकाल दोगे तो नेट आएगा, ठीक है। तो अब नेट देखिए, यूजुअली हम नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट यूज़ नहीं करते हैं, क्योंकि जब भी आप देखोगे, हम देखते हैं इंडिया की जीडीपी क्या क्या है, यूएसए की जीडीपी क्या है, या बाकी जो जो भी कंट्रीज़ है वो जीडीपी ही एस्टिमेट करती है। मतलब जब भी वो ग्रोथ निकालती है तो जीडीपी एस्टिमेट करती है, लेकिन नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट यूज़ नहीं करती, क्योंकि देखिए ये डेप्रिसिएशन जो निकालना है बहुत डिफिकल्ट होता है, क्योंकि हर किसी सेक्टर को फिर हमें देखना है, कोई भी अगर जितने भी गुड्स और सर्विसेज है उनमें डेप्रिसिएशन क्या थी, तो वो एक डिफ़िकल्ट टास्क है। इसलिए ईजीनेस के लिए हम जीडीपी को टू एस्टिमेट ग्रोथ लेते हैं, ठीक है। I hope कि ये आपको समझ आया होगा। तो ग्रॉस और ग्रॉस और नेट में जो डिफरेंस रहता है वो डेप्रिसिएशन का रहता है। अगर हम देखें नेट ग्रॉस, अगर ये जीडीपी है, जीडीपी को माइनस करो डेप्रिसिएशन डी, तो ये बनेगा नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। तो ज़्यादा एक्यूरेट मेथड जो था वो नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट था, मगर हम ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट यूज़ करते हैं in estimating GDP of countries. क्यों? क्योंकि देखिए ये नेट जो है इसको एस्टिमेट करने के लिए क्या होता है कि मतलब डेप्रिसिएशन निकालनी पड़ती है और वो डिफ़िकल्ट है, क्योंकि फिर सारी कंट्रीज़ में जो भी गुड्स और सर्विसेज जो भी फर्म्स काम कर रही है उनको मशीनरी का डेप्रिसिएशन देखना पड़ेगा, तो ये डिफ़िकल्ट हो जाएगा। तो इसीलिए हम जो बेटर अप्रोच रहता है वो जीडीपी का ही रहता है, ठीक है, लेकिन एक्यूरेसी ज़्यादा है नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट की, ठीक है। तो I hope कि ये आपको समझ आया होगा। नाउ यहाँ पे अब दूसरी बात, अब डोमेस्टिक वर्सेस नेशनल, तो इसमें फैक्ट डिफरेंस था net factor income from abroad का। जैसे अगर ये है जीडीपी, जीडीपी को ऐड करते थे हम net factor income from abroad, मतलब एक तो देखिए जीडीपी जो भी पॉलिटिकल बाउंड्री में प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है, ये मान लीजिए पॉलिटिकल बाउंड्री इसमें जो प्रोड्यूस हो रहा है, और प्लस जो बाहर से इनकम आ रही है, मतलब जो इंडियन रेसिडेंट्स कमा रहे हैं और जो इंडिया से बाहर रेसिडेंट्स कमा रहे हैं, वो क्या कमा रहे हैं, तो वो हमारा आता है किसमें, नेशनल में, ठीक है। तो जीडीपी को अगर आप डोमेस्टिक और नेशनल में डिफरेंस किसका रहता है, डोमेस्टिक और नेशनल में डिफरेंस रहता है net factor income from abroad का। तो अगर net factor income from abroad, domestic national, gross domestic product, gross national product, ये मैंने पिछले लेक्चर में बिल्कुल अच्छे से समझाया है, तो वो अगर किसी को डाउट हो तो वो पिछला लेक्चर अगर नहीं देखा है तो देख सकते हैं, ठीक है। नाउ उसके बाद क्या आता है, factor cost versus market price. तो फैक्टर कॉस्ट और मार्केट प्राइस में डिफरेंस, डिफरेंस अब किसका है, तो देखिए अगर मैं कहूँ, अगर मैं जीडीपी को एस्टिमेट करता हूँ, ठीक है, लेकिन मैं बोलता हूँ मैंने जीडीपी एस्टिमेट किया एट मार्केट प्राइस, तो इस एमपी का मतलब क्या है, एमपी मार्केट प्राइस का मतलब है कि हमने नेट जो इनडायरेक्ट टैक्सेस है, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस इंक्लूड की, ठीक है। देखिए मेरी बात ध्यान से सुनिएगा यहाँ पे, अगर हम ऐसे, ये है किसी कंट्री की जीडीपी, ठीक है, जीडीपी, जीडीपी सिंपल, जो भी एक कंट्री में एक साल में जो भी गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस होती है वो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट कहलाता है। और ग्रॉस से नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट कब बनेगा, जब आप इस ग्रॉस में से डेप्रिसिएशन निकालोगे। लेकिन डेप्रिसिएशन निकालना बहुत डिफिकल्ट है, इसीलिए जो सारी कंट्रीज है वो यूजुअली क्या यूज़ करती है, जीडीपी, ठीक है। तो उसके बाद ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट को अगर आप एट फैक्टर कॉस्ट एस्टिमेट करते हो, इसका मतलब है जब भी आप जीडीपी निकालते हो, पूरे कंट्री की जीडीपी, पूरी गुड्स और सर्विसेज जो भी कंट्री में प्रोड्यूस हो रहा है, तो फैक्टर कॉस्ट का मतलब है आप खाली फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन उनका कॉस्ट लेते हो। Factors of production, factor cost मतलब फैक्टर कॉस्ट में क्या क्या आएगा, अब लैंड आएगा, लेबर आएगा, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप। तो इनसे हमें क्या क्या मिलता है फैक्टर कॉस्ट से, मतलब जो भी जीडीपी अब किस तरह एट फैक्टर कॉस्ट क्या होगी, फैक्टर कॉस्ट मतलब जो भी कॉस्ट लगी land, labour, capital and entrepreneurship में, ठीक है, तो फैक्टर कॉस्ट। लेकिन जब इन चार फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को हम मिला के, जब हम मतलब देखिए कोई भी फर्म है, हमें उसकी हम जीडीपी निकाल रहे हैं, ठीक है, कंट्री में सेंसस चल रहा है और जीडीपी का जीडीपी निकाल रहे हैं, ठीक है, तो कैसे निकालेगी कंट्री जीडीपी? देखिए ये कोई फर्म है, ठीक है, ये कोई फर्म है, यहाँ पे मान लीजिए गवर्नमेंट का कोई एन्यूमरेटर गया तो वो एस्टिमेट करेगा, उसको जीडीपी एस्टिमेट करनी है, तो वो क्या करेगा, वो देखेगा ये फर्म क्या प्रोड्यूस कर रही है, ठीक है, जीडीपी मतलब अगर हम इसी फर्म की बात करें जीडीपी इसका कैसे निकलेगा। अगर हम अब देखेंगे ये इन्यूमरेटर इसको बोलेगा कि आपने जो फैक्टर कॉस्ट में ये क्या बोलेगा कि आपने जो लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप उन पे आपको कितना खर्चा आया, ठीक है, तो दैट इज फैक्टर कॉस्ट, ठीक है। फैक्टर कॉस्ट आई होप कि आपको समझ आया, मतलब किसी भी प्रोडक्शन यूनिट का जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है उन पे क्या कॉस्ट आया, लैंड पे कितनी रेंट देनी पड़ी, लेबर से कितने कितने वेजेस देने पड़े लेबर को, ठीक है। तो इसमें फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन वो भी मैंने पढ़ाया है, पिछले पिछला लेक्चर आप सर्च कर सकते हो, ठीक है। तो फैक्टर कॉस्ट मतलब जो भी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन पे खर्चा आया। तो अगर GDP at factor cost estimate होगी, इसका मतलब है हम बोल रहे हैं जीडीपी जो उसको खाली फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में खर्चा आया, लेकिन नॉन फैक्टर इनपुट्स हम हम जीडीपी में नहीं लेते। नॉन फैक्टर इनपुट्स का मतलब है, सॉरी जीडीपी का नहीं, नॉन फैक्टर इनपुट्स हम यहाँ फैक्टर कॉस्ट में नहीं लेते। नॉन फैक्टर इनपुट्स मतलब जैसे रॉ मटेरियल हुआ, ठीक है, रॉ मटेरियल, इंटरमीडिएट गुड्स, ठीक है, वो हम फैक्टर कॉस्ट में नहीं लेते, सिर्फ land, labour, capital and entrepreneurship. मतलब अगर उस फर्म के पास वो गया, मतलब यहाँ पे कोई फर्म है और ये एन्यूमरेटर गया, ये इसको जीडीपी निकालनी है तो फैक्टर कॉस्ट का बोलेगा, लेकिन जिस जो इसने रॉ मटेरियल लाया होगा उस पर जो खर्चा आया होगा वो ये अपनी इस जीडीपी में काउंट नहीं करेगा। रॉ मटेरियल इंटरमीडिएट का वैल्यू काउंट नहीं होता है, क्यों, ठीक है। अब क्यों नहीं होता है उसका थोड़ा रीज़न है, क्योंकि देखिए रॉ मटेरियल इंक्लूड होता है इन द लैंड, ठीक है, क्योंकि रॉ मटेरियल अगर देखोगे आप नेचुरल रिसोर्स है, तो ऑलरेडी जब ये बोलेगा कि मेरे लैंड पे इतना खर्चा आया, रेंट इतना हुआ, तो फैक्टर कॉस्ट में इंक्लूड होगा। इसी तरह जो उसके बाद ये नॉन फैक्टर इनपुट इसी में अब यही रॉ मटेरियल, ठीक है, ये इंक्लूड नहीं होगा, ठीक है, अगर हम फैक्टर कॉस्ट की बात करते हैं, ओके। तो आई होप कि जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट आपको समझ आया होगा, ओके। नाउ अगर हम बात करें अब जीडीपी एट मार्केट प्राइस, इसका मतलब क्या है, ठीक है, मार्केट प्राइस, मार्केट प्राइस का मतलब है यहाँ पे एक तो फैक्टर कॉस्ट, ठीक है, फैक्टर कॉस्ट, फैक्टर कॉस्ट तो आएगा ही, प्लस नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस, ठीक है, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस मतलब अब ये फर्म को बोलेगा, अगर ये कोई फर्म है, एक तो ये बोलेगा हाँ मेरी कॉस्ट इतनी आई फैक्टर कॉस्ट, मतलब जो लैंड लेबर कैपिटल एंटरप्रेन्योरशिप पे ये ये आया मेरी, ये मेरी कॉस्ट आई इतनी, तो फैक्टर कॉस्ट होगा। और बोलेगा कि टैक्सेस आपने कितने भरे, net indirect taxes, indirect taxes, direct और इनडायरेक्ट टैक्सेस में डिफरेंस क्या होता है, indirect taxes on goods and services लगता है, जैसे goods and services tax GST, ठीक है, इसी, लेकिन डायरेक्ट टैक्स जो है वो इनकम पे लगता है, ठीक है। तो ये वैसे टैक्सेस हमारा टॉपिक नहीं है, तो सिलेबस में नहीं है। वैसे अगर आप ये वीडियो जो है आप अकाउंटेंसी में आपके है वहाँ देख सकते हैं, ठीक है। तो फैक्टर कॉस्ट और नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस, ओके। तो नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस, अब फैक्टर कॉस्ट भी आ गया और नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस आ गई, तो जब ये आएगा तो उसका मतलब है, उसका मतलब है एट मार्केट प्राइस, ठीक है। तो फैक्टर कॉस्ट को नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस ऐड करके, ठीक है, तो क्या आएगा, वो आएगा GDP at GDP at market prices. लेकिन हाँ, इसमें माइनस अगर हम क-, इसमें माइनस करनी होती है सब्सिडीज़, ठीक है, सब्सिडीज़, सब्सिडीज़ मतलब जो फर्म को कोई ग्रांट मिलता है गवर्नमेंट की तरफ से, तो वो माइनस करना पड़ता है। तो सिंपल अगर आप जीडीपी एट मार्केट प्राइस देखोगे तो क्या आएगा, एक तो ये जीडीपी आप ऐसी रखो, मार्केट प्राइस में क्या क्या आएगा, एक तो फैक्टर कॉस्ट प्लस और क्या आएगा टैक्सेस, ठीक है, नेट इनडायरेक्ट, यहाँ पे मैं खाली टी लिख रहा हूँ तो ये इनडायरेक्ट टैक्सेस, ठीक है, और माइनस सब्सिडीज, ठीक है, सब्सिडीज, सब्सिडीज माइनस करनी पड़ती है, क्यों, देखिए कॉस्ट फैक्टर पे आ गया, टैक्सेस भी उसको देनी पड़ी फर्म को, लेकिन ये जो सब्सिडी है ये इसको एज ग्रांट मिला गवर्नमेंट की तरफ से, तो ये फैक्टर कॉस्ट और ये जो, उम, ये टैक्सेस है ये ऐड होंगी इसके जीडीपी में, और जो ये माइनस जो सब्सिडीज़ है वो बाहर निकालनी पड़ेंगी, ठीक है, क्योंकि सब्सिडी जो है ये इनके लिए कोई खर्चा नहीं है बल्कि एक बेनिफिट होता है। जैसे फर्टिलाइज़र कंपनी को कोई सब्सिडी मिलती है या गैस सब्सिडी एटसेट्रा। तो मार्केट प्राइस अब आपने क्या याद रखा, देखिए नटशेल में अब आप याद रखोगे जो अगर जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट होगा, जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट, तो इसका मतलब है हम फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन लेते हैं, लैंड लेबर कैपिटल एंटरप्रेन्योरशिप पे क्या खर्चा आया तो फैक्टर कॉस्ट। लेकिन अगर हम कहते हैं अब GDP at market price, market price MP, तो इसका मतलब है हम फैक्टर कॉस्ट को ऐड करते हैं फिर एक तो indirect taxes, indirect taxes IT और माइनस सब्सिडीज, ठीक है, तो plus indirect taxes minus subsidies तो मार्केट प्राइस बनेगा, ठीक है। यहाँ पे जैसे फैक्टर, तो अब डिफरेंस किसका है, देखिए यहाँ से अगर आप अब इसको कोरिलेट करोगे जीडीपी at factor cost is equal to GDP at market price, ठीक है। तो ये दो है हमारे पास। अब डिफरेंस देखिए, जीडीपी जीडीपी सेम, ठीक है, GDP GDP same, factor cost market price में अब डिफरेंस देखना है, किसका डिफरेंस है अब देखिए। तो मार्केट प्राइस में क्या क्या होगा, अब फैक्टर कॉस्ट तो पता ही है, जो चारों पे लैंड लेबर कैपिटल एंटरप्रेन्योरशिप उस पे जो खर्चा आया तो फैक्टर कॉस्ट कहलाएगा। लेकिन मार्केट प्राइस में अब क्या होगा, एक तो ये फैक्टर कॉस्ट, इसको जोड़ना है नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस और माइनस करनी है सब्सिडीज, ठीक है। नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस जोड़ देंगे, माइनस सब्सिडीज करेंगे तो हमारा मार्केट प्राइस निकल के आएगा। तो मार्केट प्राइस ये वो प्राइस होता है जिसपे एक्चुअल ट्रांजैक्शन होती है। एक्चुअल ट्रांजैक्शन मार्केट प्राइस पे होगी, क्योंकि फर्म जब बेचेगी वो अपना इनडायरेक्ट, वो तो अपना कॉस्ट निकालेगी और फिर सब्सिडी निकाल के मार्केट प्राइस क्या होगा, जो जिस पे एक्चुअली मतलब आप जब भी जाओगे मार्केट में जो आपको मिलेगा वो मार्केट प्राइस पे मिलेगा, ना कि फैक्टर कॉस्ट पे, क्योंकि जो रिटेलर है वो अपनी इनडायरेक्ट टैक्सेस उसमें जोड़ देगा उस कॉस्ट में, और सब्सिडीज़ वो माइनस करनी पड़ती है, ठीक है। जैसे फर्टिलाइज़र सब्सिडीज़ अगर आप देखोगे, मतलब फार्मर्स होते हैं तो उनको सब्सिडी मिलती, फर्म को कोई सब्सिडी मिलती है, फर्टिलाइज़र फर्म को कोई सब्सिडी मिलती है किसमें, ये कोई खाद बनाने में, कोई फर्टिलाइज़र बनाने में, तो उसमें गवर्नमेंट कहती है कि हम आपको इतना सब्सिडी देंगे तो आप कम प्राइस में बेचो, होगा ना। देखिए माइनस जितना सब्सिडी ज़्यादा होंगी तो मार्केट प्राइस कम होगा, है ना। तो अगर लेकिन नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस बढ़ जाएंगी तो मार्केट प्राइस ज़्यादा होगा, ठीक है। तो ये भी आप थोड़ा सा याद रखोगे यहाँ पे। देखिए मार्केट प्राइस और सब्सिडीज, सब्सिडीज़ को इंक्रीज़ करते जाओ मार्केट प्राइस डिक्रीज़ होगा। तो ऐसा फर्टिलाइज़र में ज़्यादा होता है, फार्मर्स को बेनिफिट दिलाने के लिए गवर्नमेंट जो है बहुत सारा, बहुत सारी सब्सिडीज़ देती है फर्टिलाइज़र कंपनीज़ को, ताकि ये जो सब्सिडीज़ है अगर ये बढ़ जाएंगी तो मार्केट प्राइस जो है कम होगा, तो उससे जो फार्मर, फार्मर का जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो कम हो जाएगा, ठीक है। एंड आई होप कि ये मार्केट प्राइस आपको समझ आया होगा, factor cost versus market price difference क्या होता है नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस का, ओके। तो डोमेस्टिक और नेशनल में डिफरेंस होता है net factor income from abroad का, ग्रॉस और नेट में डिफरेंस होता है डेप्रिसिएशन का, ओके। नाउ यहाँ पे आप थोड़ा इस टेबल को थोड़ा याद रख लीजिए। देखिए ये मैंने आपको बोला जीडीपी एट एमपी और जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट, ठीक है। देखिए आप मान लीजिए 2013 और 2014 ईयर, 2000 प्रोडक्शन सेम थी 100 और 100, लेकिन यहाँ पे जो फैक्टर कॉस्ट जो आया था 9 और 9 का, टैक्सेस 1 से 2 इंक्रीज हो गई थी, मार्केट प्राइसेस यहाँ 10 थी, यहाँ 11। देखिए मार्केट प्राइस क्या आएगा, फैक्टर कॉस्ट प्लस टैक्सेस आएगा ना, फैक्टर कॉस्ट जैसे हमने अभी किया, फैक्टर कॉस्ट और टैक्सेस को जोड़ना है, ठीक है। तो 10 आ गया मार्केट प्राइस, तो यहाँ पे 11 आ गया, ठीक है। अब अगर आप जीडीपी निकालोगे मार्केट प्राइस पे, क्या निकलेगा, देखिए GDP at market price, production को मल्टीप्लाई कीजिए इसके साथ, हंड्रेड टेन ज़ार थाउजेंड, हंड्रेड इलेवन ज़ार इलेवन हंड्रेड, तो यहाँ पे फैक्टर कॉस्ट पे 900 और 900। तो अब यहाँ पे देखिए यहाँ से क्या हुआ, थाउजेंड टू इलेवन हंड्रेड, ठीक है। यहाँ पे आप थोड़ा सा ध्यान रख लीजिए, GDP at market price, GDP at factor cost.
थाउजेंड से गया इलेवन हंड्रेड, नाइन हंड्रेड से no change, no change, change मत आया कुछ, लेकिन यहाँ चेंज आया किसका, सौ का। लेकिन ये चेंज कैसे आया, ये चेंज प्रोडक्शन में कोई चेंज नहीं आया, मतलब ये रियल चेंज नहीं दिखा रहा है। GDP GDP at market price कोई रियल चेंज नहीं दिखा रहा है, क्योंकि अगर ये सौ हज़ार से ग्यारह सौ गया, हमें जीडीपी आया ग्यारह सौ, लेकिन ये कैसे आया, क्योंकि टैक्सेस राइज कर गए थे, तो ये ड्यू टू टैक्सेस, जो टैक्सेस में राइज हुआ था तो उससे ये जीडीपी एट मार्केट प्राइस इलेवन हंड्रेड हो गया। तो ये GDP at factor cost nine hundred से नाइन हंड्रेड ही रहा। तो फैक्टर कॉस्ट तो रियल ग्रोथ कौन दिखाता है, रियल ग्रोथ यहाँ पे जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट दिखाता है, ठीक है। तो ये जो है नॉमिनल ग्रोथ दिखाता है जीडीपी एमपी। तो इसमें नॉमिनल जीडीपी, रियल जीडीपी वैसे उतना तो नहीं है क्योंकि जीडीपी का इतना ही है, रियल जीडीपी नॉमिनल जीडीपी उस पर हम ज़्यादा नहीं जाएंगे डिटेल में, तो इतना आपके लिए ठीक है, ठीक है। तो यहाँ देखिए, देखिए अगर हम फैक्टर कॉस्ट को ले रहे हैं खाली फैक्टर कॉस्ट को, तो यहाँ पे जो जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट वो, वो चेंज नहीं होगी, ठीक है। लेकिन हाँ, अगर आप अब मार्केट प्राइस पे ले रहे हो, मार्केट प्राइस में चेंज आया टेन टू इलेवन, तो प्रोडक्शन भी इंक्रीज हो गई, मगर ये रियल इंक्रीज नहीं था क्योंकि इलेवन हंड्रेड गया लेकिन प्रोडक्शन तो हंड्रेड की ही थी, रियल प्रोडक्शन फर्म ने हंड्रेड ही प्रोड्यूस किया था। लेकिन यहाँ पे जो एक्चुअली जो ये इलेवन हंड्रेड आया ये कैसे आया, ये एक्चुअली राइज इन प्राइस था, ठीक है, मतलब ये ड्यू टू इन्फ्लेशन था। तो जीडीपी एट मार्केट प्राइस हमें रियल ग्रोथ नहीं दिखाता, तो रियल ग्रोथ जो दिखाता है वो जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट दिखाता है, ठीक है, क्योंकि ये इन्फ्लेशन को अकाउंट में लेता है। यहाँ देखिए एमपी यहाँ पे इन्फ्लेशन भी साथ में है, ठीक है ना, वन एंड टू सी, ठीक है। तो I hope कि ये टेबल आपको थोड़ा सा समझ आया होगा। नाउ <clears throat> यहाँ पे हम अब जाएंगे current years prices versus constant prices. तो इसका मतलब क्या है, देखिए अगर मैं अब जीडीपी एस्टिमेट कर रहा हूँ, ठीक है, एक तो मतलब देखिए जीडीपी अगर आप एस्टिमेट करोगे मतलब current years prices, current years prices जो मतलब आज साल चल रहा है उसमें क्या प्राइसेस है उसी पे एस्टिमेट करेंगे तो वो होता है करंट ईयर्स प्राइसेस। तो दूसरा होता है बेस ईयर प्राइसेस। देखिए बेस ईयर और करंट ईयर में फ़र्क क्या होता है, देखिए अगर ये है टू थाउजेंड, एक सेकेंड यहाँ पे देख लीजिए, देखिए 2013 से 14 गया, ठीक है। तो बेस ईयर क्या होता है, बेस ईयर अगर मैं आपको समझाऊं, बेस ईयर का मतलब है base year is equal to, ये कोई ऐसा ईयर होता है इसमें क्या होता है कि गुड्स और सर्विसेज का वैल्यू जो होता है नॉर्मल रहा होता है, मतलब जो इन्फ्लेशन था वो नॉर्मल था, प्राइसेस नॉर्मल थे, सब नॉर्मल था। तो एक बेस ईयर एक इंडेक्स नंबर होता है जिसको हम फिक्स करते हैं और हम वो हम ये देखते हैं कि किसी भी ईयर की ग्रोथ इस ईयर के मुकाबले क्या थी। मतलब देखिए बेस बेस ईयर में अगर मान मान लेंगे आपकी प्राइसेस टेन थे और आज मान लीजिए इंडिया का जो बेस ईयर करंटली है 2011 एंड 12 है, ठीक है। देखिए आप बेस ईयर को इसको थोड़ा आप वैसे चेंज तो नहीं हुआ, लेकिन आप इसको थोड़ा सा देख लेना कि बेस ईयर 2011-12 ही है, मोस्ट प्रोबेबली तो 11-12 ही है ज़्यादा। तो कुछ बात चल रही थी इसको चेंज करने की, बट उसका मैं ज़्यादा श्योर नहीं हूँ, तो आप ये <clears throat> थोड़ा सा इसको देख लेना, ठीक है। तो लेकिन जो बेस ईयर है वो अभी जो है 2011-12 है। तो इसका मतलब है देखिए इंडिया ने 2011-12 में क्या माना कि जो प्राइसेस थे वो नॉर्मल थे, इन्फ्लेशन कांस्टेंट था, सब कांस्टेंट मतलब नॉर्मल था, उतना ज़्यादा राइज नहीं था प्राइसेस में, ज़्यादा कम भी नहीं थे प्राइसेस, ठीक है। तो ये था। तो अब 2011-12 में, ठीक है, गुड क्या प्रोडक्शन थी, और आज मतलब आप मान लीजिए तब कोई चीज़ थी दस रुपये की और आज वही चीज़ 2011-12 में ट्वेंटी रुपीज़ की हो गई, ठीक है। तो इसी तरह चेंज कितना है बीच का, टेन का। तो ये होता है बेस ईयर प्राइस। तो बेस ईयर से कंपेयर करके हम पूरे जो सालों की ग्रोथ है वो निकालते हैं। तो बेस ईयर होता है एक इंडेक्स नंबर, एक कांस्टेंट ईयर जिसमें जिसको हम सिलेक्ट करते हैं और उस ईयर के मुकाबले हम बाकी जो चीज़ें हैं उनको देखते हैं। तो इसके कुछ फीचर्स भी है बेस ईयर के, क्विकली मैं बता देता हूँ। एक तो ये ईयर तब सिलेक्ट किया जाएगा, ये ईयर नॉर्मल होना चाहिए, मतलब इसमें प्राइसेस ठीक रहने हुए चाहिए। जैसे कोविड नाइन्टीन आप बेस ईयर सिलेक्ट नहीं कर सकते क्योंकि देखिए ये बिल्कुल एबनॉर्मल ईयर है, ग्रोथ डाउन हो गई कंट्रीज़ की, ठीक है, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ गया, पॉवर्टी बढ़ गई, तो ये कभी बेस ईयर नहीं बन सकता। तो बेस ईयर कौन होगा, जो नॉर्मल ईयर होगा, ठीक है, जिसमें ग्रोथ नॉर्मल होगी, इन्फ्लेशन नॉर्मल रहेगा, प्राइसेस नॉर्मल रहेंगे, बाकी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ नॉर्मल रहेंगी, ठीक है। तो उसके बाद जो दूसरा है बेस ईयर की प्रॉपर्टी, ये रीसेंट होना चाहिए, ठीक है, इतना भी पुराना नहीं होना चाहिए कि नाइनटीन सेवेंटीज़ का ले रहे, क्योंकि देखिए रिसेंट मतलब 2011-12 मतलब ज़्यादा तो डिफरेंस नहीं है, ऑलमोस्ट के मतलब कंपेरिजन के लिए ये रिसेंट होना चाहिए, लेटेस्ट ईयर होना चाहिए, ठीक है। तो ये बेस ईयर की प्रॉपर्टीज़ है। तो currently 2011-12 base year of India है, ठीक है। 2011-12 से हम कंपेयर करते हैं, ठीक है, मतलब अगर हमें जीडीपी निकालनी है 2021 की, तो हम इसको कंपेयर करेंगे जीडीपी एट 2021, इसको हम कंपेयर करते हैं कि जो प्रोडक्शन थी किसमें, 2011-12 में, तो इसको हमने बेस ईयर माना है। तो इससे इसी तरह सारे सालों की, आने वाले सालों की इस ईयर के साथ हम कंपेयर करते जाते हैं कि ग्रोथ हम एस्टिमेट कर सकें, ओके। नाउ तो constant at current years prices and constant prices. तो अब मैंने आपको बेस ईयर का current year constant current years prices और कांस्टेंट प्राइसेस का समझाया। अब देखिए अगर ये है जीडीपी एट 2020 अब हम इस प्राइस पे देख रहे हैं, आज की प्राइसेस उन्हीं पे देख रहे हैं, लेकिन अगर हम यही जीडीपी देखेंगे इन 2011 12 तो इसका मतलब है हम ये हम ये जो जीडीपी कैलकुलेट कर रहे हैं बेस ईयर में क्या था, ठीक है? तो इसको हम बोलते हैं जीडीपी एट, ये जो बेस ईयर में कैलकुलेट किया ये होता है constant prices, GDP at constant prices, ठीक है? यहाँ पे एग्जांपल ले लीजिए, देखिए यहाँ पे आप एग्जांपल ले लीजिए 2011, सॉरी यहाँ पे एग्जांपल ले लीजिए 2019 की, ठीक है, 2019। तो इसमें मान लीजिए प्रोडक्शन किसी भी यूनिट की मतलब दो थी प्रोडक्शन और प्राइसेस मार्केट प्राइस आप मान लीजिए प्राइसेस टेन थे, तो कितना आया ट्वेंटी, ठीक है। कोई भी पेन when कुछ प्रोड्यूस हो रहा था तो टेन थे। 2020 में मान लीजिए 2020 में तो यहाँ भी प्रोडक्शन यही दो थी, मगर ये जो प्राइसेस है राइज कर गए थे इलेवन, ठीक है। तो कितना आएगा टू इलेवन ज़ार ट्वेंटी टू। तो बीच का चेंज आप देख लीजिए कुछ दो परसेंट का चेंज आया होगा। लेकिन हाँ यहाँ पे देखिए प्रोडक्शन तो सेम था टू टू टेन इलेवन, लेकिन ये राइज कैसे हुआ इन्फ्लेशन से टेन इलेवन, तो ये रियल ग्रोथ नहीं दिखाएगा। इसलिए हम क्या करेंगे यहाँ से लेंगे टू थाउजेंड इलेवन ट्वेल्व। आप मान लीजिए ये दो यूनिट जब प्रोड्यूस हुए तब प्राइसेस थे टू, ठीक है, और प्राइसेस थे two is equal to four is equal to four, four और फोर में कोई चेंज है कुछ नहीं है, लेकिन यहाँ चेंज आया टू का, लेकिन ये टू जो था रियल चेंज नहीं दिखा रहा था क्योंकि ये टेन और इलेवन प्राइसेस राइज कर गई थी टेन से इलेवन, ठीक है, नाइनटीन और ट्वेंटी, यहाँ पे प्राइसेस टेन थे और यहाँ इलेवन, तो टेन और इलेवन यहाँ पे ट्वेंटी, यहाँ पे ट्वेंटी टू, लेकिन ये ट्वेंटी टू जो था, ठीक है, देखिए ये टू थाउजेंड, टू थाउजेंड नाइनटीन कोई प्रोडक्शन हो रही थी, ठीक है, टू, टू, टू यूनिट्स प्रोड्यूस हो रहे थे और प्राइसेस थे सपोज मान लीजिए दस यहाँ पे, ठीक है, तो कितना आया था ट्वेंटी। इसी तरह मान लीजिए टू थाउजेंड ट्वेंटी में यहाँ पे मान लीजिए कोविड की वजह से, सॉरी यहाँ पे रख लीजिए थ्री, यहाँ पे two, two into prices rise कर रहे थे ट्वेंटी, टू इलेवन ज़ार ट्वेंटी टू, थ्री यहाँ को थर्टी मान लीजिए, थर्टी और ट्वेंटी टू, तो बीच का चेंज जो आया आठ का चेंज है, लेकिन इसमें टेन और इलेवन प्राइसेस भी इंक्लूड है, तो वो रियल ग्रोथ नहीं होगा, तो नॉमिनल जीडीपी होगा अगर इस पे देखेंगे मार्केट प्राइस पे। लेकिन जब हम इसको 2011-12 के साथ कंपेयर करेंगे तब मान लीजिए इसके, इसके प्राइसेस थ्री आप मान लीजिए फाइव थे तो फिफ्टीन आया, ठीक है, तो यहाँ क्या आएगा टू इंटू, तब भी इसका भी प्राइस फिर फाइव ही लेना है, टू फाइव ज़र टेन, तो बीच का चेंज देखिए यहाँ पे आठ का चेंज बीच में था, यहाँ खाली पाँच का चेंज है, तो ये पाँच रियल जीडीपी दिखाता है। तो बेस ईयर को अगर हम बेस ईयर के साथ किसी भी ईयर को कंपेयर करेंगे तो वो हमें रियल जीडीपी, रियल ग्रोथ दिखाएगा। देखिए असली जो ग्रोथ थी खाली पाँच की हो गई थी, मतलब प्रोडक्शन जो इंक्रीज हुई थी, जितना रियल गुड्स और सर्विसेज का वैल्यू इंक्रीज हुआ था वो खाली पाँच हुआ था। लेकिन यहाँ पे अगर हम इन दो को मार्केट प्राइस पे देखते हैं तो आठ का चेंज, मतलब ये ज़्यादा हो रहा था क्योंकि ड्यू टू इन्फ्लेशन ये प्राइस राइज भी इसमें जोड़ता था। लेकिन यहाँ पे फिफ्टीन और टेन ये रियल ग्रोथ दिखाता है, खाली फाइव की ग्रोथ एक्चुअल ग्रोथ आई थी, रियल ग्रोथ आई थी। ओके, I hope कि ये आपको समझ आया होगा। नाउ तो current years prices and constant prices, तो कांस्टेंट प्राइसेस बेस ईयर की प्राइसेस को हम मतलब जो भी आज प्रोडक्शन हो रही है कांस्टेंट मतलब बेस ईयर में उसका क्या प्राइस था, ठीक है, तो वो होता है कांस्टेंट प्राइस। तो करंट ईयर प्राइस हम आज की मार्केट प्राइसेस देखते हैं। ओके, now उसके बाद थोड़ा सा फैक्टर्स है data collection agencies in India, तो इन पे भी देखिए बहुत इंपॉर्टेंट ऑफिसेज है ये, तो मतलब National Income से रिलेटेड या जीडीपी ग्रोथ से रिलेटेड अक्सर इनमें से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। देखिए अब मैं आपको बोलता हूँ, देखिए क्या होता है कि अब जो ये दोनों ऑफिसेज है, सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस और नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस, अब ये दोनों मर्ज किए गए हैं। पहले ये ऑर्गेनाइजेशन हुआ करती थी, सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन या नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन, लेकिन अब इन्हें मर्ज किया गया है इनटू, देखिए अब एक ऑर्गेनाइजेशन है सीएसओ, सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन है, और उसी में दो डिपार्टमेंट्स है, एक तो है central statistical office, central statistical office और दूसरा है NSSO, national sample survey office, ठीक है, सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस और नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस। अब ये दोनों काम क्या करती हैं, ठीक है, काम क्या करती है, तो जो सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस है और जो नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस है, तो दोनों किसके पार्ट है अब, central statistical organisation CSO, central statistical organisation के एक तो ये पार्ट है और दूसरा इसका ये पार्ट है, ठीक है। तो अब ये ऑफिसेज करते क्या हैं, देखिए सबसे पहला सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, तो ये कर, डेटा करते हैं कलेक्ट National Income का, जीडीपी पर कैपिटा इनकम क्या है, CPI consumer price index based inflation, ठीक है। तो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स इन्फ्लेशन होता है कि जो भी मतलब कंज्यूमर से कुछ गुड्स सिलेक्ट की जाती है, उनका क्या प्राइस था पहले, आज क्या है, तो वो होता है सीपीआई, ठीक है। तो सीपीआई मतलब अगर आप देखोगे शॉर्ट में CPI consumer price index, consumer price index, इसमें मतलब देखिए कुछ गुड्स ली जाती है, जैसे मान लीजिए फुटवेयर, ठीक है, फुटवेयर, तो फुटवेयर को देखते हैं कि इसका प्राइस क्या था पिछले साल, सपोज क्या था, आज क्या है, तो राइज इन प्राइस निकलेगा, ठीक है। तो वो होता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। कंज्यूमर मतलब जो कंज्यूमर को फुटवेयर 2018 में कितने का पड़ा था, 2019 में कितने का पड़ा, तो ये जो चेंज आएगा, ये जो चेंज दिखाएगा तो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स दिखाएगा, ठीक है, CPI based inflation. Okay, now तो base year prices I hope कि आपको समझ आया होगा। ना वो हम्म तो सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस क्या करता है, एक तो National Income का data, GDP per capita income, ठीक है। तो पर कैपिटा इनकम होता है जो भी टोटल National Income है उसको डिवाइड करो पॉपुलेशन के साथ, ठीक है। मतलब जितनी कंट्री की पॉपुलेशन है और कितनी National Income है, मतलब सारे सिटीजन जो भी किसी भी कंट्री में है वो क्या कमा रहे हैं, तो National Income, उसको डिवाइड पॉपुलेशन के साथ करो तो पर कैपिटा इनकम आएगा, ठीक है। पर हेड कितना कितनी इनकम है वो होती है पर कैपिटा इनकम। तो कौन कलेक्ट करता है, सेंट्रल स्टेटिस्टिकल ऑफिस, और ये करते हैं सीपीआई बेस्ड इन्फ्लेशन, इसी तरह का डेटा, ठीक है। तो उसके बाद आता है national sample survey organisation. National sample survey organisation ये डेटा करती है कलेक्ट, यूजुअली जो सोशल सोशल प्रॉब्लम्स होती है जैसे पॉवर्टी है, अनएम्प्लॉयमेंट है, कंजप्शन एक्सपेंडिचर, ठीक है। तो अब हाँ, एनएसएसओ की और एक बात आप याद रखोगे, ये एक तो स्मॉल सर्वेज करती है और large sample surveys. Small surveys ये यूजुअली हर साल करती है, ठीक है, स्मॉल स्मॉल सर्वेज। तो लार्ज सैंपल सर्वेज ये पाँच ईयर के बाद करती है, ठीक है, फाइव ईयर के बाद करती है, और नॉर्मली वही बेस ईयर सिलेक्ट किया जाता है, ठीक है। तो जैसे मतलब हाँ, जिसमें और एक बात आप यहाँ पे याद रखोगे, 2011 एंड 12, तो ये कौन सा ये कौन सा राउंड था जिसमें जब ये बेस ईयर सिलेक्ट किया गया, तो ये था सिक्सटी एट्थ राउंड, ठीक है, sixty eighth round of NSSO, ठीक है। नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस का ये कौन सा था, सिक्सटी एट्थ राउंड, तब इन्होंने सिक्सटी एट्थ मतलब ये फाइव ईयर सैंपल सर्वे की थी, ओके। तो 2011-12 को बेस ईयर माना गया, हालांकि माना जाना चाहिए था 2009-10 को, लेकिन माना गया 11-12 को। तो क्या आप मुझे कमेंट सेक्शन में बोल सकते हो कि मतलब देखिए यहाँ पे आप देख लीजिए ये एनएसएसओ है, ठीक है, एक तो एनुअल मतलब ये करती है सर्विस, और दूसरा पाँच ईयर के बाद, फाइव ईयर के बाद जो ये सर्वे करती है वो <clears throat> यूजुअली बेस ईयर बन जाता है, ठीक है। देखिए 2011-12 बेस ईयर है आज इंडिया का, लेकिन इससे पहले जो सर्वे की थी 2011-12 में, ठीक है, 2011-12 में, सॉरी यहाँ पे हाँ 2004-5, 2004-5, तो उसके बाद देखिए पाँच साल इसमें ऐड कर लीजिए तो आना चाहिए था 2009 एंड 10। तो पाँच साल अगर ये था, पाँच साल के बाद ये बेस ईयर बन जाना चाहिए था, है कि नहीं, क्योंकि ये फिर इसका बेस ईयर बन जाता। लेकिन जो इन्होंने क्या किया, इनका जो ये था बेस ईयर, इन्होंने 2011-12 को बनाया। अब आप मुझे बोलो 2011-12 बेस ईयर क्यों सिलेक्ट हुआ, ठीक है, तो इसका जवाब आप कमेंट सेक्शन में दे सकते हो, ठीक है।
तो हाँ, और हाँ पिछली बार मैं पहले भूल गया कहना कि मैंने आपको बोला था कि बैंक्स को नेशनलाइज करने की बात, वो मुझसे मिस्टेक हो गई थी। नेशनलाइज नहीं, एक्चुअली प्राइवेटाइज की बात की जा रही थी। मतलब एक national development bank NDB, ministry of finance से रिसेंट रिपोर्ट आई थी कि नेशनल डेवलपमेंट बैंक क्रिएट किया जाएगा। तो इसमें क्या है कि गवर्नमेंट अपने शेयर्स जो है बैंक्स में कम कर देगी, ठीक है, मतलब जो डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स है उनके लिए नेशनल डेवलपमेंट बैंक, ठीक है, ताकि मतलब उनको फिनेंस मिल सके जो प्रोजेक्ट्स है बाकी, ठीक है। तो जब भी गवर्नमेंट किसी में शेयर कम कर देगी तो मतलब प्राइवेटाइज करने की बात चल रही है, ठीक है। तो नेशनलाइज मतलब जब हम बैंक्स में गवर्नमेंट की शेयर बढ़ा दी, ठीक है। तो nationalisation of banks during Indira Gandhi time हुआ था, लेकिन अब जो है नेशनलाइजेशन उसको डिस्करेज कर रही है, तो मतलब प्राइवेटाइजेशन की तरफ ज़्यादा बढ़ रही है, ठीक है। तो नेशनल डेवलपमेंट बैंक एक रिसेंट इसके बारे में इसकी बात आई थी, तो इसको भी आप थोड़ा सा देख लोगे क्योंकि ये रिसेंट डेटा है, तो रिसेंट हैपनिंग्स है इन इकोनॉमी, बाकी रैंकिंग वैंकिंग वो भी आप देख लोगे, ओके। नाउ <clears throat> यहाँ पे हाँ इलेवन ट्वेल्व ये था sixty eighth round of N S S O, जिसमें मतलब जिसमें जिसको ये बेस ईयर सिलेक्ट, तो करंट जो बेस ईयर है 2011-12 है, ठीक है, मतलब इस ईयर के साथ कंपेयर करके हम जीडीपी निकालते हैं, ठीक है। नाउ उसके बाद हमारा आता है GDP at factor cost, okay. What do we mean by GDP at factor cost at constant prices, ठीक है। देखिए यहाँ पे आप थोड़ा सा अब आप याद रखोगे, देखिए अब ग्रोथ निकालनी थी इंडिया को, ठीक है, ग्रोथ इंडिया हर साल निकालता है, तो ये है जीडीपी, ठीक है, ये है फैक्टर कॉस्ट, ठीक है, फैक्टर कॉस्ट मैंने अभी आपको समझाया, तो ये है कांस्टेंट प्राइसेस, ठीक है। तो फैक्टर कॉस्ट जो भी कॉस्ट आई है ऑन फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, तो ये है कांस्टेंट प्राइसेस। तो कांस्टेंट प्राइसेस मतलब जो बेस ईयर के प्राइसेस है, ठीक है। अब पहले जो है इंडिया ग्रोथ ऐसे एस्टिमेट करती थी, मतलब जो भी सारी ये इंडिया है, ठीक है, देखिए ये है इंडिया, और यहाँ पे मान लीजिए बहुत सारे प्रोडक्शन यूनिट्स है, सर्विसेज चल रही है, डॉक्टर सर्विस दे रहे हैं, इंजीनियर सर्विस दे रहे हैं। तो अब आए C S O, C S O को अब निकालना है जीडीपी, ठीक है, पूरी कंट्री की, ठीक है। तो कैसे निकालेगी ये, क्या करेगी, पूरी फर्म पूरी जो सर्विसेज है उनको बोलेगी कि फैक्टर कॉस्ट आपका क्या आ रहा था, तो जीडीपी किसी भी का फैक्टर कॉस्ट क्या आ रहा था, मतलब मान लीजिए डॉक्टर के पास जा रहे थे, बोल रहे थे आपका फैक्टर कॉस्ट क्या आ रहा था, तो जैसे डॉक्टर बोलेगा मैंने ये लाया था स्टेटोस्कोप एटसेट्रा, तो वो उसके फैक्टर कॉस्ट में आएगा, ठीक है। तो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में मैंने समझाया है, तो लैंड लेबर कैपिटल एंटरप्रेन्योरशिप जो भी उसमें आएगा वो फैक्टर कॉस्ट कहलाता है, ठीक है। लेकिन तब यहाँ पे कांस्टेंट प्राइसेस, ठीक है। तो अगर इस पे पहले इंडिया जो है मतलब ग्रोथ ऐसे एस्टिमेट होती थी या जीडीपी फैक्टर कॉस्ट पे एस्टिमेट होती थी, ठीक है।
Now simply यहाँ पे अब आप देख लीजिए, देखिए हम्म, मान लीजिए ये कोई सर्विसमैन है, ये मान लीजिए कोई इंजीनियर है या कोई डॉक्टर रख लीजिए, तो इसके लिए कैपिटल क्या आएगा, इसका स्टेथोस्कोप ये आएगा इसका कैपिटल में, ठीक है। तो इसी तरह जो भी इसके फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में जब हम क्लासीफाई करेंगे लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योरशिप, इन चार में से डॉक्टर का किस किस पे खर्चा आ रहा है, कैपिटल पे कितना आ रहा है, ठीक है। इसी तरह एंटरप्रेन्योरशिप इसमें में भी कुछ लैंड, लेबर, लेबर क्या कुछ लग रहा है, ठीक है। अब देखिए कोई भी डॉक्टर उसका लेबर क्या लग रहा है, ठीक है, ये कैपिटल क्या, कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या लग रहा है, तो जो भी आएगा फैक्टर कॉस्ट आएगा, ठीक है। तो फैक्टर कॉस्ट आएगा, तो उसको एस्टिमेट करना है at constant prices. Constant prices मतलब बेस ईयर प्राइसेस पे एस्टिमेट करना है, ठीक है, ताकि हम रियल ग्रोथ निकाल सके। तो वो मैंने अभी आपको बोला कैसे रियल ग्रोथ निकालते हैं कांस्टेंट प्राइसेस पे, ठीक है। तो अब जो इंडिया ने, अब देखिए पहले तो फैक्टर कॉस्ट यूज़ होता था, लेकिन अब इंडिया ने क्या किया, मार्केट प्राइस यूज़ करना स्टार्ट किया। मार्केट प्राइस जनवरी 2015 से स्टार्ट किया। क्यों? क्योंकि मतलब ये एक आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जो है उसकी एक कन्वेंशन के मुताबिक ये आया था कि अब जो जीडीपी है वो मार्केट प्राइस पे एस्टिमेट करें। तो अब डिफरेंस किसका होगा यहाँ पे, देखिए ये है फैक्टर कॉस्ट और ये है मार्केट प्राइस, तो डिफरेंस क्या होगा, खाली यहाँ पे फैक्टर कॉस्ट में क्या ऐड होगा, एक तो net indirect taxes, net indirect taxes, ठीक है, और क्या होगा, माइनस होगा सब्सिडीज, ठीक है। तो सब्सिडीज बाहर निकालनी है और नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस ऐड करनी है। तो जब आप फैक्टर कॉस्ट में नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस ऐड करोगे तो मार्केट प्राइस निकाल के आएगा, ठीक है। तो मतलब डॉक्टर को बोला फैक्टर कॉस्ट क्या आया, उसके बाद बोला टैक्स कितना भरना पड़ा वो ऐड किया और माइनस किया, क्या आपको कोई गवर्नमेंट की तरफ कोई सब्सिडी मिली, तो वो हो गया जीडीपी एट मार्केट प्राइस। तो करंटली जो ग्रोथ का ग्रोथ जो मेजर की जाती है, अगर ऐसा क्वेश्चन आए जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट नहीं, जीडीपी एट मार्केट प्राइस, और मार्केट प्राइस में क्या होता है, फैक्टर कॉस्ट में नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस ऐड होती है और सब्सिडीज माइनस होती है। तो at constant prices, at constant prices मतलब बेस ईयर प्राइसेस, ठीक है। तो ये जो जनवरी 2015 से इसको रिवाइज किया गया था, ठीक है। तो ये कुछ रिसेंट हैपनिंग्स है, तो इनके बारे में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो जनवरी 2015 से पहले GDP FC at constant prices, but जनवरी 2015 के बाद GDP MP at constant prices. Okay, I hope कि ये आपको समझ आया होगा फैक्टर कॉस्ट मार्केट प्राइस। तो उसके बाद National Income, ठीक है। तो अब हम आते हैं, अब आपको इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ कि मज़ा आएगा National Income पढ़ने में, ठीक है, क्योंकि जो बेसिक था वो मैंने ऑलरेडी कैलकुलेट किया है। तो अब National Income क्या होता है, देखिए National Income होता है net national product, net national product at factor cost. तो इसका मतलब क्या है, net national product at factor cost. देखिए ये है हमारा, ये है जीडीपी, ठीक है, और इसको बनाना है अब जीएनपी।
ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट तो क्या ऐड होगा यहाँ पे? Net factor income from abroad ठीक है? Net factor income from abroad add कर लीजिए तो ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट निकल के आएगा, ठीक है? अब हमें क्या करना है, इस ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट को जीएनपी, तो ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट क्या हुआ? ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट होता है जो भी नॉर्मल रेजिडेंट्स, जो भी इंडिया के सिटीजन्स कमा रहे हैं, ठीक है, या तो इंडिया में कमा रहे हैं, इंडिया से बाहर कमा रहे हैं, तो वो होता है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। अब ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट को बनाना है नेट नेशनल प्रोडक्ट, ठीक है, तो उसमें क्या आएगा, ग्रॉस में से क्या करना है फिर माइनस डेप्रिसिएशन, ठीक है, तो डेप्रिसिएशन माइनस कर लीजिए ग्रॉस से, तो वहाँ से आएगा नेट नेशनल प्रोडक्ट, ठीक है। देखिए ये है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट जीएनपी, इससे हमें बनाना है नेट नेशनल प्रोडक्ट, ठीक है। तो कैसे होगा, यहाँ से माइनस करनी है डेप्रिसिएशन। तो डेप्रिसिएशन का मतलब क्या है, देखिए किसी भी फर्म के पास गए, उसको वो तो बोलेगा हाँ आपने एक साल में कितना कमाया, तो ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, लेकिन साथ ही में बोल रहे हैं कि नहीं आप बोल लीजिए कि डेप्रिसिएशन आपकी कितनी आई, ठीक है, मतलब आपका जो, आपकी जो फर्म है क्या मशीनरी में कोई चेंज आई, उसका वैल्यू कितना कम हुआ, बाकी जो चीज़ें आपके पास कैपिटल पड़ा है उससे उसका कितना वैल्यू कम हुआ, तो डेप्रिसिएशन होगा। तो अगर उस डेप्रिसिएशन का वैल्यू हम निकाल देंगे तो नेट आएगा, ठीक है, नेट नेशनल प्रोडक्ट, ठीक है। तो National Income क्या होता है, ये होता है net national product at factor cost, ठीक है। तो net national product at factor cost, तो नेट नेशनल प्रोडक्ट का मतलब जो भी, जो भी इंडियंस कमा रहे हैं, नेट नेशनल प्रोडक्ट, डेप्रिसिएशन बाहर निकालनी है क्योंकि नेट का यूज़ किया, ठीक है, वर्ड नेट आया, वर्ड ग्रॉस आता तो डेप्रिसिएशन इंक्लूडेड थी, वर्ड नेट आया तो डेप्रिसिएशन माइनस की हुई है। तो नेट नेशनल प्रोडक्ट, जो भी नेट नेशनल प्रोडक्ट का मतलब यहाँ जो भी इंडियंस कमा रहे हैं इंडिया के अंदर और इंडिया के बाहर, तो फैक्टर कॉस्ट मतलब एट फैक्टर कॉस्ट मतलब लैंड लेबर कैपिटल एंटरप्रेन्योरशिप, उसका कॉस्ट ले रहे हैं, खाली फैक्टर इनपुट उसका कॉस्ट ले रहे हैं, ठीक है। वहाँ पे जो हमें आएगा तो वो होता है National Income, ठीक है। जैसे यहाँ पे देख लीजिए, देखिए यहाँ पे जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट, ठीक है, फैक्टर कॉस्ट, लेकिन अब हम करते हैं जीडीपी एट मार्केट प्राइस। तो ये जो National Income है ये मार्केट प्राइस पे नहीं, ये फैक्टर कॉस्ट पे आएगी, ठीक है। तो नेट नेशनल प्रोडक्ट इंडियंस कितना कमा रहे हैं एक साल में, वो होता है National Income, मगर किस पे, एट फैक्टर कॉस्ट, ठीक है। मतलब जो उनकी कॉस्ट आ रही है ऑन किसी को, मतलब देखिए फैक्टर कॉस्ट में अब क्या क्या आएगा, रेंट आएगा, ठीक है, रेंट, इसी तरह रेंट के बाद क्या आएगा, लैंड से मिलेगा रेंट, इसी तरह लेबर से मिलेगा वेजेस, ठीक है, वेजेस, लैंड लेबर कैपिटल से मिलेगा इंटरेस्ट, ओके। तो ये इसी तरह एंटरप्रेन्योरशिप से मिलेगा, उसको मिलेगा प्रॉफिट, ठीक है, प्रॉफिट मतलब जो ये कमा रही है, ओके। तो लैंड जो हमें देता है रेंट देता है, तो net national product at factor cost, मतलब हम यहाँ नॉन फैक्टर इनपुट से जो इनकम आ रही है वो नहीं ले रहे। तो नॉन फैक्टर देखिए, फैक्टर कॉस्ट मतलब अगर किसी पर, अगर किसी के पास कोई लैंड है जो उसे रेंट मिल रहा है वो वो इंक्लूड होगा National Income में, ठीक है। तो इसी तरह लेबर अगर किसी को वेजेस मिल रहा है वो भी इंक्लूड होगा, ठीक है। वेजेस, एक तो रेंट लैंड से, वेजेस, उसके बाद रेंट वेजेस, उसके बाद इंटरेस्ट फ्रॉम कैपिटल, ठीक है, उसके बाद प्रॉफिट फ्रॉम एंटरप्रेन्योरशिप। तो ये चार, rent, wages, interest and profit. तो इन इस अगर अगर ये चार मिल रहे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन से, ठीक है, मतलब कोई भी फर्म उसने फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन यूज़ किए on his in his production unit, तो जो भी उससे इनकम हुई तो इंटरेस्ट होगा, ठीक है, या रेंट की फॉर्म में होगा, वेजेस या प्रॉफिट की फॉर्म में होगा। तो जो भी ये चार आएंगे तो इन चार को खाली हम एट, इसी को हम बोलते हैं फैक्टर कॉस्ट। तो जो भी कमा रहे हैं एट फैक्टर कॉस्ट, मतलब वो नहीं कि नॉन फैक्टर नॉन फैक्टर इनपुट से जो आ रहा है वेल्थ है कुछ बाकी है, मतलब कोई बहुत रिच हो सकता है लेकिन कोई काम नहीं कर रहा है, तो उसका उसकी जो है National Income में उसकी जो वेल्थ है इंक्लूड नहीं होगी, ठीक है। मतलब यहाँ पर मान लीजिए कोई इंसान है बहुत रिच है, कोई काम ही नहीं कर रहा है, इसके पास सब है, ठीक है, वेल्थ है बहुत ज़्यादा, लेकिन इसका ये कुछ कमा नहीं रहा है। तो National Income का मतलब है कमाना, जो कमाया जाएगा, जिससे वैल्यू एडिशन होगा, ठीक है, जिससे कंट्री में वैल्यू एडिशन होगा वो आएगा National Income में। तो कोई अगर कुछ नहीं कमा रहा है लेकिन फिर भी रिच है, वेल्थ है, तो वो National Income में कंट्रीब्यूट नहीं करता है। तो इसीलिए यहाँ पे फैक्टर कॉस्ट है, ठीक है, मतलब वेल्थ बाकी वो सब इंक्लूड नहीं होगा। ओके, I hope कि ये आपको समझ आया होगा। नाउ <clears throat> यहाँ पे नॉमिनल, एक तो National Income अब क्या होता है, नॉमिनल और रियल। नॉमिनल और रियल में देखिए, अगर हम National Income निकालते हैं एट करंट ईयर्स प्राइसेस, मतलब जो इस साल का है, मतलब देखिए 2019 और 2020, ठीक है, तो हम देख रहे हैं कि मार्केट प्राइसेस यहाँ क्या थे और आज क्या है, ठीक है। तो इस अगर हम ऐसे National Income निकाल रहे हैं तो इसका मतलब है, मतलब देखिए तब एट मार्केट प्राइस इतना इंडिया इंडियंस ने प्रोड्यूस किया था, ठीक है, इतना प्रोड्यूस किया था मार्केट प्राइस पे, ठीक है। तो टैक्सेस टैक्सेस सॉरी यहाँ पे एक सेकेंड, यहाँ पे देखिए करंट ईयर्स प्राइसेस, ठीक है, मतलब हाँ अगर ये है National Income 2018 की, ठीक है, और ये है National Income एट 2019 की, तो National Income जो भी उन्होंने नॉर्मल रेजिडेंट्स ने कमाया, ठीक है, कितना कमाया, ठीक है, एक साल में। लेकिन अगर आप उसको इस साल के प्राइसेस पे देख रहे हो, ठीक है, इस साल पे देखिए क्या आया था फैक्टर कॉस्ट एटसेट्रा, उससे कितना क्या क्या आया, लेकिन उसमें इन्फ्लेशन ऐड होगा जब हम 18 से 19 जाएंगे, लेकिन रियल वर्थ दिखाएगा कांस्टेंट प्राइस, तो वो रियल National Income, मतलब जब हम बेस ईयर के साथ कंपेयर करेंगे तो वो होगा, वो दिखाएगा रियल National Income और ये दिखाएगा करंट ईयर प्राइसेस दिखाएगा खाली जो करंट ईयर में कमाया गया है। तो इसमें नेट नेट टैक्सेस वो तो अभी बोला इंक्लूड होते हैं, ठीक है ना। उसके बाद National Income, ठीक है, National Income. तो National Income क्या होता है अब, एक तो net national product at factor cost, ठीक है, ये net national product at factor cost, इसका, इसको हम बोलते हैं National Income. तो National Income का क्या है कि आप देखिए, total income earned by all the normal residents of a country during a financial year. एक फाइनेंशियल ईयर में, एक साल में जो भी रेसिडेंट्स है किसी भी कंट्री के, ये मान लीजिए इंडिया, ठीक है, इस यहाँ पे मल्टीनेशनल कंपनीज भी काम कर रही है, ठीक है, है ना, कुछ बाहर की फर्म्स है, एम्बेसीज है, बाकी है, और इंडियंस भी काम कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन ये एम एन सीज की ये National Income में ऐड नहीं होगी, क्योंकि ये ऐड होगी अपनी कंट्री के इनकम में। और यहाँ ये कोई मान लीजिए ये है बाकी वर्ल्ड, ठीक है, यहाँ भी इंडियंस काम कर रहे हैं, जैसे गल्फ है, वहाँ पे मतलब बहुत सारे इंडियंस काम करते हैं, in Dubai, in Sharjah etcetera, वहाँ पे बहुत सारे इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश वहाँ के काम करते हैं, ठीक है। तो उनकी इनकम भी जो है, एक तो जो ये यहाँ पे कमा रहे हैं अपनी कंट्री में, और जो बाहर बाकी वर्ल्ड में काम करके कमा रहे हैं, तो जो भी एक साल में कमाएँगे उसको बोलेंगे National Income, ठीक है, National Income. तो अगर ये एस्टिमेट, अगर हमने ये National Income देख ली किसके कॉरस्पॉन्डिंग, बेस ईयर में क्या National Income थी, कांस्टेंट प्राइसेस, ठीक है, मतलब बेस ईयर में क्या National Income थी, आज क्या है, तो रियल National Income. लेकिन अगर हम खाली इसको पिछले साल के साथ कंपेयर कर रहे हैं तो एट मार्केट प्राइस, तो उसको बोलते हैं नॉमिनल इनकम, ठीक है, ठीक है। तो बेस ईयर इसलिए चुना जाता है ताकि हम रियल वर्थ निकाल सके, ठीक है, ओके। नाउ उसके बाद आता है measurement of National Income, okay. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके syllabus of point of view से। देखिए डायरेक्टली आपके सिलेबस में लिखा गया है methods of measuring National Income. तो हम जनरली तीन मेथड्स अप्लाई करते हैं National Income को एस्टिमेट करने में। एक तो income method, production method and expenditure method. तो एक एक करके इन मेथड्स को देख लेंगे, ठीक है। तो पहला आता है इनकम मेथड, ठीक है। तो इनकम मेथड का मतलब है, देखिए इनकम मेथड, देखिए National Income जितनी भी मतलब जो भी फैक्टर्स आप मतलब आप मान लीजिए <clears throat> ये कोई है फार्मर, ये कोई इंडस्ट्रियलिस्ट है, ये कोई डॉक्टर है और ये कोई इंजीनियर है, ठीक है। तो ये भी, ये फार्मर क्या यूज़ करेगा, लैंड यूज़ करेगा, लेबर यूज़ करेगा, कैपिटल जो भी मतलब इम्प्लीमेंट्स है वो यूज़ करेगा, land, labour, capital and entrepreneurship. मान लीजिए कोई स्किल इसने यूज़ किया वो भी इसका आ सकता है, ठीक है। तो इससे ये कमाएगा रेंट और इससे कमाएगा लेबर से वेजेस, तो मतलब जो इसने लेबर को दी वेजेस, ठीक है, देखेंगे कितनी वेजेस दी, ठीक है। तो इसी तरह एट लैंड, लेबर, कैपिटल, ठीक है, उससे मिलेगा इसको इंटरेस्ट, ठीक है। तो इसी तरह इसकी, इस फार्मर की इन, इस पे देखेंगे कितना कॉस्ट आया, ठीक है, वो बाहर निकाल के जो भी प्रोड्यूस बचा तो वो इसकी National Income में आएगा। कमा रहा है तो कमाना मतलब मेहनत करना, मेहनत National Income में आएगा। लेकिन अगर कोई काम नहीं कर रहा है, वैल्यू एडिशन नहीं कर रहा है, तो National Income में वो काउंट नहीं होगा, ठीक है। तो इसी तरह अब दूसरा है इंडस्ट्रियलिस्ट, ये भी यही चार factors of production, land, Labour, capital and entrepreneurship, इन पे कितना खर्चा आया और बाकी बचा कितना, ठीक है, कितने पे बेचा, लेकिन उसमें कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन माइनस करेंगे, ठीक है। तो जब कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन माइनस करेंगे तो इसका प्रॉफिट, तो इसका, इसकी क्या इनकम थी एक साल की, ठीक है, एक साल में कितना कमाया फार्मर ने, इंडस्ट्रियलिस्ट ने कितना कमाया। इसी तरह डॉक्टर है, इसको भी इन चार फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन पे क्या आया तो खर्चा, तो वो होगा इसका, तो उसके बाद जो बचा तो वो इसका, वो इसकी इनकम। इसी तरह इंजीनियर की भी, ठीक है। तो इसी तरह हम पूरे कंट्री की National Income एस्टिमेट करते हैं, ठीक है। तो उसके बाद देखिए <clears throat> यहाँ पे देखिए इसमें क्या क्या आता है। देखिए National Income, अगर हम इनकम मेथड से कैलकुलेट करें तो अगर हम देख रहे हैं कि मतलब हाँ किसी की भी कितनी इनकम है, फार्मर की क्या इनकम है, डॉक्टर की, इंजीनियर की, कोई भी जो काम कर रहा है, लेबर है, उसकी क्या इनकम है। तो इसमें क्या क्या आएगा, लेबर को मिलेगा वेजेस और सर्विसमैन को मिलेगा सैलरीज, रेंट मिलेगा लैंड से, इंटरेस्ट कैपिटल से, प्रॉफिट मिलेगा एंटरप्रेन्योरशिप से, ठीक है। लेकिन इसमें और एक आता है mixed income from self employed. तो मिक्सड इनकम का मतलब है जिसके पास, अगर मतलब किसी के पास सोर्स ऑफ इनकम है खाली वेजेस, किसी के पास सैलरीज, तो किसी के पास रेंट है, किसी के पास इंटरेस्ट, किसी के पास प्रॉफिट। लेकिन mixed income from self employed होता है मतलब कोई शॉपकीपर है, ठीक है, उसको मतलब मान लीजिए रेंट भी देना पड़ता है और उसको, उसको कुछ और जो मतलब यहाँ से, हाँ, कुछ उसको मान लीजिए इंटरेस्ट भी आता है, ठीक है, प्रॉफिट, सॉरी प्रॉफिट आता है, ठीक है। तो रेंट प्रॉफिट तो दोनों आ गए ना, तो ये होता है मिक्सड इनकम, ठीक है। तो जनरली ये जो लास्ट वन है mixed income from self employed, ये डेवलपिंग कंट्रीज़ में यूज़ किया जाता है, डेवलप्ड कंट्रीज़ में यूज़ नहीं होता है इसका, ठीक है। लेकिन क्योंकि वहाँ पे बहुत नेग्लिजिबल होता है इसका इफेक्ट, इसलिए ज़्यादा डेवलपिंग कंट्रीज़ में <clears throat> ये इसका ज़्यादा यूज़ रहता है, ठीक है, mixed income from self employed, okay. Now उसके बाद ये होता है इनकम मेथड। तो मतलब किसी की भी सीधे इनकम निकालनी, एक साल में आपने कितना कमाया, तो उसका मतलब है इनकम मेथड, ठीक है, income method, wages, salaries etcetera, ठीक है ना। उसके बाद आता है प्रोडक्शन मेथड। तो इसको हम दूसरा नाम बोलते हैं वैल्यू एडेड मेथड। तो इसमें हम National Income को कैसे निकालते हैं, हम इसमें ये नहीं देखते कि उसने कितना कमाया, बल्कि हम ये देखते हैं कि मतलब जो भी फर्म्स थी उन्होंने कितना आउटपुट निकाला, कितना, कितनी प्रोडक्शन की एक साल में, तो वो होता है हमारा प्रोडक्शन मेथड, ठीक है। मतलब कोई भी फर्म है अगर वो प्रोडक्शन कर रही है एक साल में कितना प्रोड्यूस किया, ठीक है। अगर फार्मर को लेंगे आपने एक साल में कितना प्रोड्यूस किया, ठीक है, कितना प्रोड्यूस किया, उसमें से कॉस्ट क्या आई वो माइनस करो, तो जो बचा तो वो उसका, वो इसकी National Income में ऐड होगा, ठीक है। तो प्रोडक्शन मेथड, ठीक है। तो प्रोडक्शन जो पहला मेथड है उसमें हम सीधे इनकम निकालते हैं और प्रोडक्शन मेथड में हम ये देखते हैं कि उसने कितना प्रोड्यूस किया एक साल में। फर्म के पास गए, इंडस्ट्रियलिस्ट के पास, उसको बोलेंगे आपने एक साल में कितना, कितना प्रोड्यूस किया, तो वो होगा उस, वो होता है प्रोडक्शन मेथड, ओके। तो उसके बाद देखिए वैल्यू एडेड क्या होता है।
वैल्यू यहाँ पे आप देखिए वर्ड एक है also called value added method. तो वैल्यू एडेड का मतलब है value of output minus value of non factor inputs, ठीक है। मतलब देखिए वैल्यू एडेड का मतलब क्या है, उसने कितना वैल्यू एडिशन किया, ठीक है। मतलब फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन पे क्या मतलब कॉस्ट आई, वैल्यू ऑफ आउटपुट क्या था, लेकिन नॉन फैक्टर इनपुट्स हमें नहीं लेने हैं, ठीक है। मतलब जैसे नॉन फैक्टर नॉन फैक्टर इनपुट्स में मान लीजिए रॉ मटेरियल का क्या कॉस्ट आया, वो ऐड नहीं होगा, ठीक है। तो इसी तरह मतलब आप मान लीजिए कोई कार फर्म है, ठीक है, car firm car firm car industry नहीं, फर्म ही कहेंगे क्योंकि इंडस्ट्री जो होता है वो होता है number of firms group together. तो कार, एक कार फर्म लेंगे, तो अब हमें इसकी National Income National Income कैसे निकालनी है, अब हमें प्रोडक्शन मेथड से निकालनी है। तो हम देखेंगे एक साल में इसने कितनी कार्स प्रोड्यूस की। सपोज इसने की ये नंबर ऑफ सी या एक्स नंबर ऑफ कार्स, आप मान लीजिए कोई कार फर्म है, ये कोई कार फर्म, इसने प्रोड्यूस की N number of cars in one year, ठीक है। लेकिन अब जो इसने कार्स प्रोड्यूस की, अब इस कार पे इसको कॉस्ट भी आया होगा, तो हम देखेंगे खाली वैल्यू एडिशन, ठीक है। इस कार पे वैल्यू ऑफ आउटपुट कितना आया, टोटल तो एन आया, लेकिन इस एन में से हम माइनस करेंगे नॉन फैक्टर इनपुट्स, तो मतलब है रॉ मटेरियल का कॉस्ट जो है नॉन फैक्टर इनपुट्स वो हम माइनस करेंगे इससे, ठीक है। तो जो भी बचेगा वो आएगा वैल्यू ऑफ आउटपुट, ठीक है। तो मतलब प्रोडक्शन देखना, किसी भी यूनिट की उसने एक साल में कितना प्रोड्यूस किया, वो होता है प्रोडक्शन मेथड, ठीक है। फार्मर, यहाँ पे देखिए हमने पहले क्या कहा था, ये है फार्मर, ये है इंडस्ट्रियलिस्ट, ये है डॉक्टर, ठीक है। तो फार्मर को बोलेंगे, पहले बोलते थे इनकम, तो इनकम मेथड से अगर इसकी इनकम निकालनी होगी बोलेंगे आपकी इनकम क्या थी, एक साल में कितना कमाया, तो इनकम मेथड। लेकिन अब बोलेंगे एक साल में कितना प्रोड्यूस किया, तो प्रोडक्शन मेथड। इंडस्ट्रियलिस्ट लिस्ट को जाएंगे, पहले बोलते थे आपने कितना कमाया एक साल में, लेकिन अब बोलते हैं कि नहीं आपने कितना प्रोड्यूस किया। तो इसी तरह डॉक्टर को बोलेंगे आपने एक साल में कितनी सर्विसेज दी, कितने पेशेंट्स को ट्रीट किया, वो होगा उसकी प्रोडक्शन, ठीक है। तो ये होता है प्रोडक्शन मेथड, ओके। तो लेकिन इसमें से नॉन फैक्टर इनपुट्स का कॉस्ट माइनस करना पड़ता है, ठीक है। मतलब रॉ मटेरियल, जैसे यहाँ पे फार्मर ने अगर कोई रॉ मटेरियल या इंडस्ट्रियलिस्ट ने, वो हम National Income में इंक्लूड नहीं करते, खाली फैक्टर कॉस्ट इंक्लूड करते हैं, okay. <clears throat> Now third method, important method, expenditure method, ठीक है। एक्सपेंडिचर मेथड देखिए, अब आप नाम से ही देख सकते हो, अब पहले इनकम मेथड, फिर प्रोडक्शन मेथड, लेकिन अब जो तीसरा आता है इंपॉर्टेंट वो है एक्सपेंडिचर मेथड। एक्सपेंडिचर मेथड का मतलब क्या है, देखिए आपको क्या करना है, ये है वाई हमारी इनकम, यहाँ पे रखेंगे C plus I plus G plus X minus M. Formula को याद रख लीजिएगा। देखिए सी यहाँ पे होता है जो गवर्नमेंट, सॉरी सी होता है यहाँ पे प्राइवेट फाइनल कंजप्शन एक्सपेंडिचर। मतलब देखिए <coughs> अब हम गए, किसी की भी इनकम निकालनी है एक्सपेंडिचर मेथड से, उसको हम बोलेंगे एक साल में आपने कितना खर्चा किया, ठीक है, कितना खर्चा हुआ आपका, ठीक है, तो वो होता है एक्सपेंडिचर मेथड, एक साल में कितना खर्चा आया किसी भी प्रोडक्शन यूनिट का, ठीक है। तो इनकम मेथड कितना एक साल में कमाया, प्रोडक्शन मेथड कितना एक साल में प्रोड्यूस किया, तो एक्सपेंडिचर मेथड आपको कितना खर्चा आया एक साल में, ठीक है, तो उससे भी हमारी National Income डिटरमिन होती है। तो सी जो होता है ये होता है प्राइवेट सेक्टर, जो जो भी मतलब वो कितना मतलब उनका कितना एक्सपेंडिचर होता है कंजप्शन पे, तो वो होता है सी, प्राइवेट फाइनल कंजप्शन। तो गवर्नमेंट का कितना होता है और आई होता है इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट ये फॉरेन भी हो सकती है, गवर्नमेंट भी हो सकती है और प्राइवेट भी हो सकती है। तो इन्वेस्टमेंट मतलब कंट्री में कितना इन्वेस्ट हुआ, ठीक है, National Income निकालने के लिए, क्योंकि National Income ओवरऑल क्या होता है, net national product at factor cost, ठीक है, कितना कमा रही है इंडिया के सिटीजन्स, ठीक है, कितना प्रोड्यूस कर रही है, ठीक है। तो एक तो अब यहाँ पे देखिए national income is equal to net national product at factor cost, okay. देखिए net national product at factor cost, ठीक है, तो इसका मतलब है जो भी इंडिया के रेसिडेंट्स एक साल में कमा रहे हैं, ठीक है, एक साल में प्रोड्यूस कर रहे हैं गुड्स और सर्विसेज, जो भी इंडिया में हो रहा है एक साल में, तो उसको बोलते हैं नेट नेशनल प्रोडक्ट। अब इसको हम डिटरमिन करते हैं बहुत सारे मेथड से, इनकम मेथड से, प्रोडक्शन मेथड से और एक्सपेंडिचर मेथड से। एक्सपेंडिचर मेथड से हम कैसे करेंगे, देखिए अब क्या होगा, कैसे निकलेगी income, C plus I plus G plus X minus M. तो इसका मतलब क्या है, देखिए सी होता है जो गवर्नमेंट प्रोड्यूस कर रही है, ठीक है, मतलब किसी भी कंट्री में, सॉरी सी होता है प्राइवेट, प्राइवेट सेक्टर जो है वो जो प्रोड्यूस कर रहे हैं तो सी में आएगा। तो आई आएगा इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट इसमें फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी आ सकती है, मतलब फॉरेनर अगर कोई मशीन ला रहा है और यहाँ इंस्टॉल कर रहा है और यहाँ काम कर रहा है तो इन्वेस्टमेंट में आएगा। तो गवर्नमेंट होता है जी, गवर्नमेंट जो यहाँ पे इंडिया में काम कर रही है वो मतलब किस तरह गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस करती है एक साल में, that is called sorry यहाँ पे एक्सपेंडिचर मतलब कितना खर्च कर रही है, ठीक है। तो उसके बाद X minus M, X minus M, देखिए एक्स होता है एक्सपोर्ट्स, ठीक है, और एम होता है इंपोर्ट्स, ओके। यहाँ पे इनकम कैसे निकाल दी जाती है, सी इज इक्वल टू, देखिए कैसे निकालेंगे, हमें निकालना है ओवरऑल, हम देखते क्या है, net national product at factor cost, मतलब इंडियंस एक साल में क्या क्या प्रोड्यूस कर रहे हैं, नॉर्मल रेजिडेंट्स एक साल में क्या क्या प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो net national product at factor cost आएगा, ठीक है। तो उसमें पहले सी, ठीक है, प्राइवेट प्राइवेट सेक्टर जो है वो कितना प्रोड्यूस कर रही है, प्लस आई इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट मतलब फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है, इसमें गवर्नमेंट भी हो सकता है, इसमें प्राइवेट भी हो सकता है, ठीक है। तो इन्वेस्टमेंट क्या है, मतलब कितना इन्वेस्ट कर रही है वो बैंक्स में, बाकी में, बाकी गुड्स और सर्विसेज में क्या इन्वेस्टमेंट रहेगी, ठीक है। और क्या लेंगे, जी गवर्नमेंट, यहाँ पे प्राइवेट, यहाँ पे गवर्नमेंट और यहाँ पे इन्वेस्टमेंट। तो इन्वेस्टमेंट में फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी होगी, और प्लस एक्स माइनस एम। तो एक्स माइनस एम का मतलब है ये होते हैं एक्सपोर्ट्स और ये होते हैं इंपोर्ट्स, ठीक है। तो एक्सपोर्ट्स में से इंपोर्ट्स माइनस कर लो तो नेट एक्सपोर्ट्स मिल जाएंगे, ठीक है। देखिए ये है एक्सपोर्ट जो बाहर भेजा कंट्री ने, माइनस करो इंपोर्ट तो क्या निकलेगा, एक्सपोर्ट में से इंपोर्ट्स बाहर निकालो तो निकलेगा नेट एक्सपोर्ट्स कितने किए इंडिया ने, ठीक है। मतलब एक्सपोर्ट्स का वैल्यू क्या था, ठीक है। तो ये होता है हमारे पास एक्सपेंडिचर मेथड, ठीक है। मतलब इसमें हम खर्चा देखते हैं, ठीक है। मतलब जो भी गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस की उन पे कितना खर्चा आया, ठीक है। मतलब देखिए यहाँ पे प्राइवेट ने सी, प्राइवेट ने कितनी भी गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस की एक साल में, उन पे उसका कितना एक्सपेंडिचर आया। इसी तरह आई इन्वेस्टमेंट, कोई फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है, गवर्नमेंट प्राइवेट इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है। इसी तरह जी गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ने जो भी प्रोड्यूस किया एक साल में उस पर कितना एक्सपेंडिचर आया, ठीक है। एक्स माइनस एम, एक्सपोर्ट्स क्या थे, एक्स होता है एक्सपोर्ट्स और एम होता है इंपोर्ट्स, ठीक है। तो ये है यहाँ पे, ओके। तो ये होता है एक्सपेंडिचर मेथड। तो ये फार्मूला याद रखना। तो एक्स माइनस एम क्या दिखाता है हमें यहाँ पे, नेट, नेट एक्सपोर्ट्स, ठीक है, नेट, हाँ नेट एक्सपोर्ट्स, ओके। मतलब नेट कितना बाहर हमने बेचा, क्योंकि इंपोर्ट्स अगर इंक्लूड करेंगे तो एक्सपोर्ट्स में से इंपोर्ट्स निकाल दो तो नेट एक्सपोर्ट्स बच जाएगा, ठीक है। लेकिन हाँ अब एक चीज़ होती है, देखिए हाँ इन्वेस्टमेंट, देखिए ये तो गवर्नमेंट भी कर सकता है, प्राइवेट भी कर सकता है और फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है। तो मतलब हम गवर्नमेंट को पहले देखेंगे, इनकम जो है, देखिए यहाँ पे प्राइवेट से प्राइवेट प्राइवेट सेक्टर्स का क्या एक्सपेंडिचर आया एक साल में। इन्वेस्टमेंट मतलब अगर उस प्राइवेट सेक्टर ने कोई इन्वेस्टमेंट की है, ठीक है, मतलब जैसे आप मान लीजिए इन्वेस्टमेंट की एग्जांपल, मतलब कोई फॉरेन कंपनी है, ठीक है, वो आती है यहाँ तो फिर क्या करती है, मतलब यहाँ कुछ प्रोडक्शन यूनिट्स डालते हैं तो वो क्या करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है। तो इन्वेस्टमेंट मतलब किसी भी प्रोडक्शन यूनिट में, प्रोडक्शन यूनिट में अपनी अपना कैपिटल लगाना, that is called investment, ठीक है। तो इसी तरह एक्स माइनस एम, ठीक है, एक्सपोर्ट्स और इम्पोर्ट्स, ठीक है। तो अब देख लीजिए एक चीज़ यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट है, ये होता है फाइनल कंजप्शन एक्सपेंडिचर, ठीक है, मतलब फाइनल क्या हुआ कंजप्शन एक्सपेंडिचर, ओके ना। उसके बाद आता है देखिए Y is equal to C plus I plus G, ये होता है क्लोज्ड इकोनॉमी के लिए, और C plus I plus G plus X minus N open economy के लिए। अब इसका मतलब क्या है, देखिए अगर क्लोज्ड इकोनॉमी आप देखोगे, क्लोज्ड इकोनॉमी वो इकोनॉमी होती है, देखिए आज की एग्ज़ाम, आज की वर्ल्ड में हम कोई क्लोज्ड इकोनॉमी बोले कि कोई ऐसी कंट्री है जो किसी के साथ ट्रेड नहीं कर रही है, ना ही एक्सपोर्ट कर रही है और ना ही इंपोर्ट कर रही है, जो भी कर रही है खुद ही अकेले सब प्रोड्यूस कर रही है, सब खा रही है, ठीक है, बाहर इसके इस कंट्री का कोई लेन देन नहीं है, तो ये होती है क्लोज्ड इकोनॉमी, ठीक है। बट परफेक्टली क्लोज्ड इकोनॉमी कोई हो नहीं सकती पर्टिकुलरली आज की वर्ल्ड में, क्योंकि हर कोई कंट्री किसी न किसी कंट्री के साथ कोई ट्रेड रिलेशंस, कुछ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होता है, ठीक है। जैसे <clears throat> आप मान लीजिए वो एफटीए होता है, ठीक है, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, मतलब अगर आप यहाँ कुछ भेजोगे या हम किसी कंट्री में कुछ भेजेंगे तो हम आपको कस्टम ड्यूटी बाकी जिस तरह के टैक्सेस लगते हैं वो नहीं लगाएंगे, तो वो होते हैं फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स। तो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स इसलिए होते हैं ताकि मतलब जो ट्रेड है बिटवीन द कंट्रीज़ वो बूस्ट अप हो जाए, ठीक है। जैसे रिसेंटली एफटीए में आया था आरसीईपी, ठीक है, रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप। तो ये कोई ये साउथ जो ईस्ट एशियन कंट्रीज़ है, इसमें आसियान प्लस और चाइना वाइना, ठीक है, चाइना रशिया एटसेट्रा वो आ रहे हैं। तो इनका क्या है कि इन्होंने इन कंट्रीज़ ने एक ग्रुप बनाया, ठीक है, इसमें लगभग I don't know कितनी कंट्रीज़ है एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है, आरसीईपी जैसे, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, इसमें कंट्रीज़ है एक तो टेन आसियान कंट्रीज़, ठीक है, आसियान कंट्रीज़, आसियान में आप देखोगे कौन कौन आती है, ब्रूनी, मलेशिया एटसेट्रा, ठीक है। तो इसी तरह और प्लस क्या आता है इसमें, चाइना आता है, ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है, इसी तरह I think Japan है, साउथ कोरिया शायद, मे बी पूरा याद नहीं है मुझे। तो इन कंट्रीज़ ने एक अलायंस बनाया कि हम जो ट्रेड करेंगे उसमें हम फ्री ट्रेड एग्रीमेंट रखेंगे। Free trade agreement, free trade agreement मतलब देखिए जो भी इनके बीच ट्रेड होगा इन कंट्रीज़ के बीच, मतलब उसमें जो कस्टम ड्यूटी बाकी जो लगता है, मतलब जब भी कोई कंट्री इंपोर्ट करती है कुछ चीज़ तो वो यहाँ कस्टम ड्यूटी उस पर लगाती है, ठीक है। तो ताकि मतलब जो है वो कस्टम ड्यूटी एक तो रेवेन्यू जनरेट होता है गवर्नमेंट को उससे, और दूसरा क्या होता है कि जो मार्केट प्राइसेस है वो स्टेबल रहते हैं, ठीक है। मतलब अगर ये एफटीए से क्या होगा तो इनमें से क्या होगा कि देखिए ट्रेड बहुत ज़्यादा बूस्ट अप होगा, ठीक है, इनमें से गुड्स और सर्विसेज बहुत ज़्यादा फ्लो करेंगी, ठीक है। तो ये है आरसीईपी के बारे में थोड़ा। तो इसमें क्या है कि इंडिया ने इंडिया को भी इसका ऑफर मिला था कि आप ये ज्वाइन कर ले, बट इंडिया ने इसको रिजेक्ट किया, ठीक है। Regional comprehensive regional comprehensive economic partnership, ठीक है। तो इसीलिए बोल रहा हूँ मे बी इसमें से क्वेश्चन मे बी आ सकते हैं। तो रीजनल तो इसमें क्या है कि इंडिया को ये बोला गया था कि आप भी इसको ज्वाइन कर ले, पर इंडिया ने नहीं किया, क्योंकि मतलब इंडिया को प्रॉब्लम क्या आई इसमें, जो ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स होते हैं, इंडिया का ये मानना है कि अगर हम इसको ज्वाइन कर लेंगे तो क्या होगा कि हमें देखिए अगर हम कोई प्रोडक्ट फिर बाहर से लाएंगे इंडिया, ठीक है, मतलब हम इम्पोर्ट कर रहे हैं, तो क्या होगा कि इंडिया में जब अब तो कोई कस्टम ड्यूटी नहीं लगेगी, ठीक है। अब मान लीजिए इंडिया में भी यहाँ कोई फ़ोन बन रहा है और यहाँ बाहर इन आरसीईपी से फ़ोन लाया, तो देखिए, लेकिन अब यहाँ कस्टम ड्यूटी नहीं लगी तो मार्केट प्राइसेस बिल्कुल कम रहेंगे, तो इसका कम रहेगा और जो डोमेस्टिक प्रोड्यूस किया था उसका ज़्यादा मार्केट प्राइस रहेगा। तो ओवरऑल क्या होगा, जो ये है इंडिया का जो ट्रेड है वो डोमेस्टिक इकॉनमी ठीक से नहीं चलेगी। So that is why India ने आरसीईपी को रिजेक्ट किया, ठीक है। तो I hope कि ये आपको समझ आया होगा क्लोज्ड इकोनॉमी और ओपन इकोनॉमी, ठीक है। तो क्लोज्ड इकोनॉमी जिसमें कोई एक्सपोर्ट इंपोर्ट नहीं होता है, तो देखिए खाली सी आई जी इन्वेस्टमेंट होगी, क्योंकि देखिए इसकी इस वहाँ प्राइवेट सेक्टर या गवर्नमेंट सेक्टर वो, वो मतलब कुछ वो अपनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, लेकिन एक्स माइनस एम यहाँ पे एबसेंट होगा, ठीक है, क्लोज्ड इकोनॉमी में। तो अगर ये आपको दिया जाए एक्स माइनस एम जहाँ पे नहीं होगा, मतलब एक्सपोर्ट इंपोर्ट कुछ नहीं हो रहा है, तो वो है क्लोज्ड इकोनॉमी। जैसे क्लोज कौन है क्लोज्ड इकोनॉमी की, आप मान लीजिए नॉर्थ कोरिया, ठीक है, नॉर्थ कोरिया किसी का कुछ नहीं मानता, ठीक है, ना ही किसी के साथ कुछ <clears throat> trade है चाइना के साथ, वैसे इनका थोड़ा क्लोज है नॉर्थ कोरिया का, बट ओवरऑल अगर देखें तो मतलब क्लोज टू क्लोज्ड इकोनॉमी, ठीक है। तो इसी तरह यहाँ पे जब जहाँ पे एक्सपोर्ट इंपोर्ट होगा तो वो है ओपन इकोनॉमी, ठीक है। तो I hope कि ये आपको समझ आया होगा। तो ये इक्वेशन है फॉर ओपन इकोनॉमी और ये है फॉर क्लोज्ड इकोनॉमी, ओके। तो ये है एक्सपेंडिचर मेथड, ओके। तो नाउ अब हम आते हैं सेक्टोरल क्लासिफिकेशन ऑफ इकोनॉमी। तो इसमें देखिए तीन सेक्टर्स में इकोनॉमी को यूजुअली हम क्लासीफाई करते हैं, एक तो एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री और सर्विसेज। तो एग्रीकल्चर में क्या क्या आएगा, देखिए एग्रीकल्चर में आता है सारे एग्रीकल्चरल एंड एलाइड एक्टिविटीज़, मतलब देखिए इकोनॉमी को क्लासीफाई करना है, ठीक है, किन किन सेक्टर से हमारी इकोनॉमी आ रही है। एग्रीकल्चर से आ रही है, ठीक है, मतलब इसमें एग्रीकल्चर, सेरिकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फॉरेस्ट्री सब इसी में आता है। तो इसमें आता है एग्रीकल्चर एंड अलाइड एक्टिविटीज़, ठीक है, अलाइड एक्टिविटीज़, ओके। उसके बाद इंडस्ट्री, इंडस्ट्री में क्या क्या आएगा, माइनिंग आएगा, ठीक है, माइनिंग, क्योरिंग, ठीक है, ऑयल ड्रिलिंग, बाकी जो भी है, ठीक है, इसी तरह इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी, गैस, ठीक है, तो सब इंडस्ट्री में आएगा, ठीक है। तो उसके बाद सर्विस सेक्टर में क्या क्या आएगा, तो इसमें सीधे teachers, doctors, okay, doctors etcetera, तो सर्विसेज आएंगी, police services, okay. So these are all included in service sector. तो एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर और अलाइड एक्टिविटीज, इंडस्ट्री में माइनिंग, क्योरिंग जो भी होता है, ठीक है, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री। तो उसके बाद सर्विसेज में इसी तरह जो डॉक्टर्स, पुलिस एटसेट्रा, तो सर्विसेज में आएगा, ठीक है। तो इन्हीं इन्हीं तीन सोर्सेज से हम देखते हैं, ठीक है। तो इसका और एक मेथड था पहले, देखिए, सॉरी यहाँ पे, हाँ पहला मेथड था यहाँ पे प्राइमरी Primary, secondary, tertiary and quaternary, ठीक है। तो ये पहले मतलब प्राइमरी में जैसे नेचुरल रिसोर्सेज आता था, नेचुरल रिसोर्सेज, ठीक है, मतलब फॉरेस्ट्री, सीमेंट वीमेंट जो भी निकालते थे। तो टू डिग्री में फिर कुछ और जैसे बाकी आते थे, थ्री डिग्री में ऐसे ही <coughs> और फोर डिग्री में कुछ रिसर्च डेवलपमेंट आता था, तो थ्री डिग्री में सर्विसेज, तो टू डिग्री में कुछ मैन्युफैक्चरिंग जैसे। ओके, ना यहाँ पे मेथड्स फॉर डिफरेंट सेक्टर्स क्या क्या आता है। देखिए अब प्रोडक्शन मेथड कहाँ पे ज़्यादा वैलिड करेगा, agriculture, mining and quarrying, manufacturing, electricity, gas and water supply, ठीक है। तो प्रोडक्शन मेथड जो हमने ऊपर पढ़ा कि मतलब आप कितना प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो देखिए फार्मर को अब बोलेंगे कि आपकी इनकम कितनी है, लेकिन उसने अब खुद भी कुछ कंज्यूम किया होगा, कुछ इनकम बेची होगी, अब कहाँ बोलेंगे कि आपने कहाँ कितना कमाया, तो इसीलिए सीधे हम प्रोडक्शन मेथड ईजी होता है। तो फार्मर को, फार्मर की इनकम निकालने के लिए कौन सा ज़्यादा बेटर रहेगा, प्रोडक्शन मेथड, ठीक है। इसी तरह माइनिंग एंड क्योरिंग, ठीक है, माइनिंग कहीं पे हम करते हैं तो माइनिंग में भी हम देखते हैं जैसे मतलब कोल निकाल रहे हैं या कोई एलिमेंट निकाल रहे हैं तो प्रोडक्शन देखेंगे, वहाँ पे भी हम ये नहीं देखेंगे कि वो जब बेचा फिर कितना आया, तो इसीलिए यहाँ पे ड्यू टू ईज हम डिफरेंट मेथड्स यूज़ करते हैं डिफरेंट सेक्टर्स के लिए। तो एग्रीकल्चर के लिए प्रोडक्शन मेथड, ठीक है। तो रीज़न मैंने बोला क्यों, क्योंकि देखिए फार्मर ने कुछ प्रोड्यूस किया एक साल में, अब कुछ खुद खाया कुछ बेचा, अब जो बेचा अब क्या उसकी इनकम अलग निकालनी पड़ेगी, जो खुद खाया वो अलग, तो इसी तरह तो इसको अवॉइड करने के लिए हम सीधे देखेंगे कि उसने कितना प्रोड्यूस किया, उसका क्या वैल्यू था, ठीक है। तो प्रोडक्शन मेथड जो इनकम का होगा, National Income का, वो होगा एग्रीकल्चर में यूज़, माइनिंग में, माइनिंग एंड क्योरिंग, ठीक है। इसी तरह मैन्युफैक्चरिंग, कोई मैन्युफैक्चर कुछ कर रहा है तो उसके लिए भी प्रोडक्शन मेथड ही सूटेबल होगा, या electricity, gas and water supply, ये जो भी है तो इसके लिए क्या होगा, प्रोडक्शन मेथड सूटेबल है, कितना एक साल में वो प्रोड्यूस कर रहे हैं वो सिटीजन्स, ठीक है। तो इन इन सेक्टर्स में एग्रीकल्चर, माइनिंग, क्योरिंग, ठीक है, manufacturing, electricity, gas and water supply. Okay, now इसी तरह आता है इनकम मेथड। तो इनकम मेथड ज़्यादा किन के लिए बेटर होगा, डॉक्टर्स की, इंजीनियर्स, रेस्टोरेंट्स, ठीक है, पुलिस वुलिस एटसेट्रा, तो उनके हम सीधे जो भी सर्विस मैन होते हैं तो उनकी सीधे इनकम देखते हैं कि कितनी है। ये तो नहीं बोलेंगे ना कि डॉक्टर को आपने एक साल में कितने पेशेंट्स को ट्रीट किया, तो बहुत लेबोरियस जॉब होगा, तो उसको प्रोडक्शन वहाँ पे ज़्यादा सूटेबल नहीं रहेगी। तो डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, रेस्टोरेंट्स एटसेट्रा, तो इनकम मेथड ज़्यादा सूटेबल रहता है। Okay, now expenditure method usually in construction etcetera, उसमें एक्सपेंडिचर मेथड, ठीक है, मतलब जैसे कोई यहाँ पे लैंड है तो इस पर कोई बिल्डिंग बन गई, अब तो सीधे बोलेंगे कि आप, आपने आपका बिल्डिंग पे कितना खर्चा आया, तो सीधे एक्सपेंडिचर मेथड। ओके, सो अब होता है items not included in national income. अब कौन से आइटम्स है जो हम National Income में नहीं लेते हैं, ठीक है। एक तो इंटरमीडिएट गुड्स, ठीक है, इंटरमीडिएट गुड्स क्यों नहीं लेते हैं, इसका रीज़न है। देखिए अगर ये कोई है, ये कोई फर्म है, ठीक है, ये कोई फर्म है, आप मान लीजिए ये बना रही है कुछ भी, <coughs> ये प्रोड्यूस कर रही है कार्स, ठीक है, कार्स। तो कार जब ये प्रोड्यूस करेगी तो हम देखेंगे number of cars N. Suppose इन्होंने कार्स निकाली, प्रोड्यूस की इतनी कुछ भी एन की, एन नंबर ऑफ कार्स इन्होंने एक साल में निकाली। लेकिन अब हम ये नहीं लेंगे कि एल्युमिनियम कितना लगा आपको, पेंट कितना लगा, वो हम नहीं लेंगे, ठीक है, क्योंकि वो इंटरमीडिएट है। क्योंकि ऑलरेडी जब हम इन एन नंबर ऑफ कार्स का ये वैल्यू लेंगे तो हम ऑलरेडी एल्युमिनियम का कॉस्ट, पेंट का कॉस्ट उसी एक यूनिट में ले रहे हैं। तो इसीलिए जो इंटरमीडिएट गुड्स है वो National Income में ऐड नहीं होगी। जैसे ये कोई है ब्रेड मेकर, ठीक है, ये क्या करता है, प्रोड्यूस ब्रेड्स। तो इसकी पूरे साल की National Income कैसे निकालेंगे, कितने एक साल में कितनी ब्रेड्स प्रोड्यूस की या कितना बेचा, ठीक है, कितनी ब्रेड्स बेची। लेकिन ये वीट, हम वीट को अलग से नहीं लेंगे क्योंकि वीट इसके लिए इंटरमीडिएट गुड है जिससे ये प्रोड्यूस करता है। इंटरमीडिएट गुड जो प्रोडक्शन प्रोसेस में यूज़ होते हैं, तो वीट को अलग से नहीं लेंगे क्योंकि वो ऑलरेडी ब्रेड में काउंट हो गया। तो ये जो है इंटरमीडिएट गुड्स ये ऑलरेडी काउंट होती है, क्योंकि अगर इनको भी लेंगे तो डबल काउंटिंग होगी, ठीक है, क्योंकि अगर आप किसी भी फर्म की उसके उसके इंटरमीडिएट गुड्स भी लेते हो तो आप डबल काउंटिंग की तरफ जाते हो, और डबल काउंटिंग को अवॉइड करने के लिए इंटरमीडिएट को बाहर निकालना है, ठीक है। जैसे ये कोई यूनिट है, ये प्रोड्यूस कर रही है ब्रेड्स, ठीक है, ब्रेड्स, तो हम ब्रेड का खाली वैल्यू लेंगे। अब अगर इसने यहाँ पे वीट क्या कुछ यूज़ किया वो हम नहीं लेंगे, ठीक है, तो वो होता है इंटरमीडिएट। तो इंटरमीडिएट गुड्स National Income में नहीं आती है, ठीक है। तो इसी तरह ट्रांसफ़र पेमेंट्स जैसे foreign remittances, lottery, dowry, gifts, donation, old age pension, unemployment allowances, ये भी नहीं आती है। देखिए अब इनको थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन करूँगा। यहाँ पे फॉरेन रिमिटेंसेस जैसे मतलब फॉरेन रिमिटेंसेस <coughs> इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश के बहुत सारे जो है गल्फ में काम करते हैं, गल्फ कंट्रीज़ जो हैं, ठीक है, ओमान, यूएई, सऊदी अरबिया, ठीक है। तो गल्फ कॉपरेशन काउंसिल वो आपने सुना होगा, जीसीसी, इन ऑर्गेनाइजेशंस को याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें कौन कौन सी कंट्रीज आती है, जो भी आप देखोगे रेड सी के, रेड सी को जो जो भी रेड सी और पर्शियन गल्फ के बीच जो भी कंट्रीज आती हैं, तो गल्फ कॉपरेशन काउंसिल। खैर छोड़िए, ये तो जीके का टॉपिक है, इसके साथ मुझे कुछ नहीं। <coughs> तो यहाँ पे देखिए, हाँ, फॉरेन रिमिटांसेस मतलब जो भी बाहर काम कर रहे हैं और जो वो घर बेच रहे हैं, ठीक है, वो हम नहीं इंक्लूड करेंगे, मतलब जो घर बेच रहे हैं, ठीक है, क्योंकि डबल काउंटिंग फिर होगी। हम तो बोल रहे हैं देखिए इंडिया है, यहाँ पे जो भी रेजिडेंट्स है ये क्या कमा रहे हैं और बाहर की वर्ल्ड में जो भी रेजिडेंट्स है वो क्या कमा रहे हैं, तो हमने इनकी भी कमाई देखी और इनकी भी कमाई देखी। लेकिन अब अगर ये उसी इनकम में कुछ घर बेच रहे हैं, कुछ इनकम घर बेच रहे हैं, ठीक है, वो हम काउंट नहीं करेंगे क्योंकि वो ऑलरेडी हमने पहले ही जब हमने इनकी इनकम काउंट की और इनकी इनकम काउंट की तो हमने निकाली National Income. लेकिन अगर अब ये उस इनकम में कोई पार्ट घर बेच रहे हैं तो जो ये घर बेच रहे हैं फॉरेन में काम करके, जैसे गल्फ में काम करते हैं, तो वो क्या होगा, रिमिटांस। तो रिमिटांसेस होते हैं जो भी मतलब अब्रॉड में किसी भी कंट्री के सिटीजन है, जैसे इंडिया के गल्फ में काम कर रहे हैं और जो भी घर इनकम भेज रहे हैं वो होता है रिमिटांसेस। तो रिमिटांसेस हम National Income में इंक्लूड नहीं करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी वो इनकम हम कैसे ऑलरेडी वो इनकम हमने कैलकुलेट की हुई होती है, ठीक है। तो इसलिए रिमिटांसेस भी, फॉरेन रिमिटांसेस वो इंक्लूड नहीं होती है National Income में। इसी तरह लॉटरी, क्योंकि कोई वैल्यू एडिशन नहीं हुआ, मतलब केबीसी कुछ, तो वो भी National Income में काउंट नहीं होगा। डाउरी या गिफ्ट्स होता है, डोनेशन, ओल्ड एज पेंशन, ठीक है, क्योंकि ओल्ड एज पेंशन दिया जाता है उसमें बंदा काम नहीं करता है तो उसकी जो इनकम है वो उसने कोई वैल्यू एडिशन नहीं किया, मतलब काम के बगैर ही ऐसी कुछ मिला तो वो National Income में ऐड नहीं होगा। तो कमाई आप याद रखोगे, कमाई मेहनत, जो भी मेहनत से मिलेगा National Income, मेहनत के बाहर मिलेगा तो National Income नहीं है। तो अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंसेस एटसेट्रा, तो ये होता है जो National Income में काउंट नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि National Income में एक तो आप याद रखोगे क्या आएगा, सबसे पहला होगा वैल्यू एडिशन। वैल्यू एडिशन मतलब अगर कोई काम कर रहा है उससे जो उसकी कमाई हो रही है वो होता है वैल्यू एडिशन, वो ऐड होगा, ठीक है। और दूसरा अवॉइड किन किन को किन को किया जाता है, अगर कोई अब unemployment allowance, old age pension मिल रहा है तो इस इससे तो कोई वैल्यू एडिशन कंट्री में नहीं हो रहा है, मतलब कोई कंट्रीब्यूट कंट्रीब्यूशन नहीं आया, तो वो होता है एक बर्डन होता है ये गवर्नमेंट पे, ओल्ड एज पेंशन या अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंसेस, ठीक है। तो इसी तरह इसको हम National Income में नहीं लेते हैं, ठीक है। Now capital gains में जैसे land gain, selling gold, second hand goods, shares, windfall gains, black money, ये भी uh, क्या आता है National Income में नहीं इंक्लूड होता है। तो जैसे <coughs> लैंड कैपिटल गेन्स में जैसे लैंड, किसी के पास कोई लैंड था उसने बेच दिया, उसको उससे कुछ ज़्यादा मुनाफा हुआ, ज़्यादा प्रॉफिट हुआ, तो वो National Income में नहीं आएगा। इसी तरह गोल्ड हमने एक साल आया, दूसरे साल ज़्यादा में बेचा, वो भी National Income में नहीं आएगा। इसी तरह सेकंड हैंड गुड्स नहीं आएंगे, क्यों? क्योंकि सेकंड हैंड गुड्स ऑलरेडी जो है हमने मतलब काउंट किए होते हैं। मतलब देखिए अगर किसी ने कोई ये कार बनाई और कंज्यूमर ने खरीदी, तो हम कंज्यूमर का एक्सपेंडिचर देखेंगे तो यहाँ इस कार की यहाँ पे वैल्यू देखेंगे, ठीक है। लेकिन अब अगर इस कंज्यूमर ने दूसरे कंज्यूमर को बेची तो तब ये National Income में काउंट नहीं होगा, क्यों? क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे काउंट हुआ था, ठीक है। यहाँ पे ऑलरेडी इसकी वैल्यू काउंट हुई थी, तो फिर यहाँ पे जब सेकंड हैंड बन जाएगा इसको हमें काउंट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो सेकंड हैंड ऐसे भी आ सकता है, अगर कोई फर्म है इसने कार प्रोड्यूस की, तो इसने सी कार प्रोड्यूस की, तो हमने इसकी National Income निकाली, प्रोडक्शन मेथड से हमने देखा इसने कितनी कार्स बनाई। लेकिन अगर अब ये कार्स कंज्यूमर्स को जा रही है, ठीक है, तो लेकिन वो कंज्यूमर किसी और को बेच रहा है तो सेकंड हैंड, ठीक है, तो बार बार मतलब फिर डबल काउंटिंग होगी, ठीक है। तो डबल काउंटिंग को अवॉइड करने के लिए हम इन चीज़ों को नहीं लेते हैं, ठीक है। तो इसी तरह विनफॉल गेन्स जो मैंने अभी बोला, जैसे <coughs> आप कोई लॉटरी इनकम एटसेट्रा, ठीक है। तो ब्लैक मनी क्या होता है अब, जो इलीगल मनी, मतलब जिस it is actually non taxable money, मतलब जो इस तरह बैंक्स में या कहीं पे रखा जाता है कि उस पर मतलब टैक्स अवॉइड करने के लिए, ठीक है, उसको बोलते हैं ब्लैक मनी, ठीक है। मतलब गवर्नमेंट टैक्स अथॉरिटीज़ को पता ना चले कि हमारे पास इतना पैसा है, that is called black money. Okay, now household services, जैसे मतलब हाउस वाइफ्स की सर्विसेज, हाउस वाइफ्स जो अपनी सर्विसेज दे रही है, डॉक्टर्स, टीचर्स, इंजीनियर्स की सर्विसेज तो कैलकुलेट होती है, ठीक है, लेकिन हाउस होल्ड सर्विसेज जो हाउस वाइफ्स देती है वो हम नहीं लेते हैं इन the National Income. लेकिन कुछ इकोनॉमिस्ट्स हैं जो बोलते हैं कि नहीं, हाउस वाइफ्स की भी जो सर्विसेज हैं वो इंक्लूड होनी चाहिए, ठीक है, लेकिन वो डिबेटेबल है, वो तो दूसरी बात है, उस पर नहीं जाएंगे। लेकिन हाँ, <coughs> हाउस होल्ड सर्विसेज नहीं आती है, लेकिन यहाँ पे मैंने जो ब्रॉड में लिखा है self consumed goods like rice, wheat, estimated rent of self occupied property, वो इंक्लूड होती है। तो इसका मतलब है, देखिए अगर कोई फार्मर प्रोड्यूस कर रहा है राइस, वीट एटसेट्रा, तो उस वीट में हम पूरा प्रोडक्शन देखते हैं उसने कितना एक साल में कितना प्रोड्यूस किया वीट, तो उसमें जो अगर वो खुद भी कुछ खा लेता है तो वो हम इंक्लूड करेंगे, ठीक है, क्योंकि ईजी है निकालना, ठीक है। इसी तरह एस्टिमेटेड रेंट, अगर आपके पास कोई प्रॉपर्टी है लेकिन फिर भी आप उसमें कोई मतलब रेंट आपको नहीं मिल रहा है, लेकिन फिर भी आपको रेंट उसमें कैलकुलेट होगा, क्योंकि मतलब वो कैलकुलेट होता है ऑन एस्टिमेटेड बेसिस की क्या रेंट चल रहा है, ठीक है, मतलब उसमें कितने पर्सनस रह रहे हैं तो कितना रेंट मिलना चाहिए, तो वो होता है, ठीक है। तो सेल्फ कंज्यूम्ड गुड्स वो होती है एड National Income में, लेकिन हाउस होल्ड सर्विसेज ऐड नहीं होती है, ठीक है। तो यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये याद रखिएगा, ओके। Now उसके बाद आता है problems in estimation of National Income, ठीक है। देखिए conceptual problems due to lack of consensus among the nations. पहले आता है कंसेप्चुअल प्रॉब्लम्स। तो कंसेप्चुअल प्रॉब्लम्स जैसे National Income में मान लीजिए यहाँ पे देख लीजिए, ये है National Income वाई, तो मान लीजिए यूके ने National Income एस्टिमेट की, लेकिन इन्होंने हाउस होल्ड सर्विसेज, हाउस वाइफ्स की सर्विसेज को ऐड किया, ठीक है, वुमेन एम्पावरमेंट को बोला कि वुमेन एम्पावरमेंट को बढ़ाना है एटसेट्रा, तो इन, इन्होंने हाउस होल्ड सर्विसेज को काउंट किया अपनी National Income में। लेकिन यहाँ से है इंडिया, ठीक है, इंडिया, लेकिन इंडिया ने क्या किया, इन्होंने हाउस होल्ड सर्विसेज नहीं ली, इन्होंने हाउस होल्ड सर्विसेज को नहीं लिया। तो यहाँ पे जो है फिर आया ना लैक ऑफ कॉन्सेंसस, तो ये मान रहे हैं एक चीज़, ये एक चीज़, इस तरह कोई कंट्री कुछ और ले रही है, कुछ और नहीं ले रही है, ठीक है, तो इस तरह आता है। तो ये इस ये एक प्रॉब्लम होती है, तो इसे कंपैरिजन में मतलब डिफ़िकल्टी आती है, ठीक है। उसके बाद स्टैटिस्टिकल एंड प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स, मतलब नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ डेटा बाकी होता है, ठीक है। तो उसमें जो ये ज़्यादा प्रॉब्लम जो होती है स्टैटिस्टिकल प्रॉब्लम, ये मोर प्रोमिनेंट होती है डेवलपिंग कंट्रीज़ में, या क्योंकि वहाँ पे अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर ज़्यादा है। तो अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर का मतलब क्या है, अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर, एक तो ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर मतलब जहाँ पे रिकॉर्ड्स मेंटेन रहती है, मतलब कोई भी काम कर रहा है, एम्प्लॉय है, तो गवर्नमेंट के पास उनका रिकॉर्ड पड़ा रहता है। लेकिन अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर जैसे लेबरर्स बाकी कुछ मतलब जो जिनका कोई रिकॉर्ड नहीं होता है, तो वो भी देखिए मतलब उनकी इनकम जो है National Income में ऐड नहीं होती, क्योंकि कोई डेटा नहीं होता है, रिकॉर्ड नहीं होता है इन चीज़ों का, ठीक है। जैसे इनफॉर्मल इनकम एटसेट्रा, ठीक है, formal informal jobs. Now then national income की कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर्स अब पढ़ लेते हैं, ठीक है। देखिए ये है फर्स्ट National Income जो इंडिया में एस्टिमेट किया था वो किया था दादा भाई नौरोजी ने, ठीक है, 1867-68 में। तो इन्होंने इसको पब्लिश किया था अपनी book poverty and un British rule in India, ठीक है। तो दादा भाई नौरोजी जो एक कांग्रेस के लीडर थे, ठीक है, तो और एक क्वालिटी थी इनकी, he was the first Asian जिनको ब्रिटिश पार्लियामेंट में एज मेंबर चुना गया था, ठीक है। ब्रिटिश पार्लियामेंट में दादा भाई नौरोजी <coughs> पहले ऐसे पर्सन थे जिनको <coughs> सॉरी जिनको ब्रिटिश पार्लियामेंट में भी एज मेंबर चुना गया था, फर्स्ट एशियन, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, फर्स्ट एशियन। तो उसके बाद 1867-68 में इन्होंने एक बुक पब्लिश की थी poverty and un British rule in India, ठीक है। तो उसमें इन्होंने हाईलाइट किया था, पहला मतलब जो एस्टिमेट था National Income वो एस्टिमेट किया था। तो इन्होंने इसमें क्या किया था highlight, drain of wealth theory, ठीक है, ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी। तो ड्रेन ऑफ वेल्थ मतलब जो ब्रिटिश रूल है उससे किस तरह ड्रेन ऑफ वेल्थ हुआ इन द एशियन कंट्रीज, ठीक है। सो ये था यहाँ पे, ठीक है। तो इसकी ये important book poverty and un British rule in India. तो उसने जो उस टाइम इनकम एस्टिमेट की थी वो थी ट्वेंटी रुपीज़ पर कैपिटा, ठीक है, बीस रुपये पर हेड इनकम निकाली थी। और पॉपुलेशन क्या थी, सेवनटीन करोड़, ठीक है, सेवनटीन करोड़। तो अब आप कमेंट में बोलो कि मतलब क्या थी तब इंडिया की National Income, ठीक है, सेवनटीन करोड़ पॉपुलेशन थी और twenty rupees per capita income थी, ठीक है। उसके बाद जो फर्स्ट साइंटिफिक एस्टिमेट इंडिया में आया था वो लाया था प्रोफेसर वी के राव 1931-32। तो इन्होंने साइंटिफिक एस्टिमेट पे National Income को एस्टिमेट किया था। तो ये जो था दादा भाई नौरोजी में भी इन्होंने मतलब कोई वो उतना ज़्यादा हाई क्लास मेथड यूज़ नहीं किया था। उसके बाद जो फर्स्ट ऑफिशियल एस्टिमेट जो है गवर्नमेंट की तरफ से वो ministry of commerce government of India ने 1948-49 में लाया था, ठीक है। तो उसके बाद और एक फैक्ट, National Income कमेटी पहले कॉन्स्टिट्यूट की गई थी अंडर पीसी महालनोबिस, ठीक है। तो महालनोबिस इसमें प्लान भी आता है, महालनोबिस प्लान, ठीक है, वो हम पढ़ेंगे प्लानिंग में जब हम आएंगे तो तब पढ़ेंगे, ठीक है। तो अब 1956 से सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन एस्टिमेट करती है National Income, ठीक है। तो 1956 से एक जो मैंने आपको अभी बोला सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन, इसके दो ऑफिसेज है, एक तो नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस और सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। तो ये दो ऑर्गेनाइजेशन जो है डिफरेंट डेटा कलेक्ट करती है। तो सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन क्या करती है कलेक्ट National Income के बारे में डेटा। तो मे बी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो याद रखिएगा सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन। तो ये पब्लिश करती है, ये अपने, इनका एक एनुअल रिपोर्ट आता है, उसका नाम होता है, उसका नाम है नेशनल अकाउंट्स स्टैटिस्टिक्स। तो रिपोर्ट का नाम क्या है जो ये एनुअली प्रोड्यूस करती है, वो है नेशनल अकाउंट्स स्टैटिस्टिक्स। ओके, तो this is all about national income. तो थोड़ा सा और एक देखिए, हाँ, अब National Income किसके बराबर होता है, देखिए एक तो होता है <clears throat> pop, total, total income divided by population, जितनी भी आई इनकम उसको पॉपुलेशन से, सॉरी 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 एक second, per capita income PCI किसके बराबर होगा, national income divided by population. ठीक है, तो कंट्री की National Income क्या है और पॉपुलेशन से डिवाइड कर दो तो हमें निकलेगा पर कैपिटा इनकम। लेकिन अब देखिए इंडिया में क्या है, इंडिया की अगर हम देखेंगे पर कैपिटा इनकम कम है, क्योंकि मतलब बिलो अगर माने हम एवरेज से भी कम है, लेकिन जो National Income है वो थर्ड हाईएस्ट है पूरे वर्ल्ड में। इंडिया की जो National Income है थर्ड हाईएस्ट है। ठीक है, मतलब थर्ड लार्जेस्ट इकॉनमी है in terms of national income. लेकिन जब हम इसको पॉपुलेशन के साथ डिवाइड करते हैं, पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है इंडिया में, तो जब पॉपुलेशन से डिवाइड होगा तो पीसीआई कम निकलेगा। यहाँ देखिए न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर को इंक्रीज कर दो तो पर, पर कैपिटा इनकम कम होगी। लेकिन हाँ, National Income देखिए, अगर National Income इंडिया की देखिए पूरे वर्ल्ड में थर्ड लार्जेस्ट है, थर्ड लार्जेस्ट, ठीक है, third largest, even UK France उससे ज़्यादा है। लेकिन जब इसको पॉपुलेशन तो अब बहुत ज़्यादा है तो पॉपुलेशन के साथ डिवाइड कर दो तो पर कैपिटा इनकम बहुत कम आती है, मतलब मान लीजिए बिलो कुछ वो बिलो एवरेज ही <coughs> एवरेज से भी कम आती है। ठीक है, तो ऐसी I don't remember the exact data, लेकिन शायद <coughs> कुछ thirteen thousand I think around this था, पूरा याद मुझे नहीं है। ठीक है, लेकिन वर्ल्ड का एवरेज जो है शायद कुछ फोर्टीन थाउजेंड ऐसा है। तो ये हम सोशल सेक्टर में चलिए फिर भी देख लेंगे, I will see this. ठीक है, नाउ तो ये था National Income के बारे में। तो अब होता है देखिए change in per capita income. ठीक है, change in per capita income is equal to, एक तो चेंज इन National Income क्या आया, ठीक है, National Income तो divided by change in population. Population में कितना चेंज आया और National Income में कितना चेंज आया, वो एक मतलब पर कैपिटा इनकम कैसे चेंज होती है, या तो National Income में चेंज आएगा या फिर पॉपुलेशन में। अगर पॉपुलेशन डिक्रीज हो गई तो पर कैपिटा इनकम बढ़ जाएगी, लेकिन अगर पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही तो पर कैपिटा इनकम कम हो जाएगी, National Income बढ़ जाएगी। ठीक है, national income per capita income is equal to per capita income is equal to अगर change in national income divided by change in population, ठीक है। देखिए यहाँ पे है ना, ये डिवाइड में है तो पॉपुलेशन ज़्यादा होगी पर कैपिटा इनकम कम निकलेगी, लेकिन National Income ज़्यादा होगी तो पर कैपिटा इनकम भी बढ़ जाएगी, ठीक है। तो इस तरह, लेकिन ज़्यादा जो ये डिपेंड रहता है National Income पे ही रहता है, क्योंकि पॉपुलेशन में जो चेंज आता है वो मतलब over the many years of many years over the period of time आता है, ठीक है। लेकिन National Income गुड्स और सर्विसेज इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होती है दिन डे बाई डे, तो ज़्यादा डिपेंड होता है National Income पे ही, ठीक है। तो ये है। अब अगर देखिए, अब अगर मतलब फाइव परसेंट चेंज आया इन National Income, ठीक है, और उससे पाँच परसेंट चेंज आया इन दिस पॉपुलेशन, तो नेट चेंज फाइव फाइव ज़ीरो आएगा, कोई चेंज नहीं आएगा, नो चेंज, ठीक है। तो ये है यहाँ पे। और थोड़ा सा है कुछ जैसे प्राइवेट इनकम, डिस्पोजेबल इनकम, वैसे वो आपकी सिलेबस में नहीं है। सो यहाँ पे हम इस टॉपिक को कंक्लूड करते हैं। नेक्स्ट सेक्शन में हम <coughs> अब करेंगे monetary policy, fiscal policy of India, then planning, और इंशाल्लाह जल्दी आपका सिलेबस ख़त्म होगा। सो थैंक यू. मेरी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें।